हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert Tutorial Hindi के ऊपर। और यहां पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 9 इतिहास के अध्याय नंबर 5 को, जिसका नाम है आधुनिक विश्व में चरवाहे। अब यहां पर यह जो अध्याय है, इस अध्याय में हमें समझना है, पढ़ना है, जानना है कि जो हमारे दुनिया में आधुनिक दुनिया बनी, मतलब एक प्रकार से जो बदलाव आए, उसका चरवाहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, चरवाहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। आप बोलेंगे सर यहां पर चरवाहों के बारे में हम इतना ज्यादा बात क्यों कर रहे हैं? बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनके जो जीने का तरीका था, इनका जो रहन सहन था, वो एक प्रकार से अंग्रेजी शासन के आने के बाद, यहां पर अंग्रेजों के आने के बाद पूरी तरीके से बदल गया। इनका जीने का तरीका खत्म हो गया, हम कह सकते हैं। इनकी जो रोजी रोटी थी वो खत्म हो गई। और इसी प्रकार से हमने जो पिछला अध्याय पढ़ा था, अध्याय नंबर 4, वहां पर हमने देखा था कि एक प्रकार से जो अंग्रेजों का शासन था वो उसकी वजह से जंगल में रहने वाले जो लोग थे, यानी जो वन्य समाज थे, उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा था। अब वैसे ही हम यहां पर पढ़ने वाले हैं चरवाहों के बारे में कि जो आधुनिक विश्व बनी, जैसे जैसे समय के साथ बदलाव आया, इनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, इनके ऊपर क्या असर पड़ा। ठीक है, अब यहां पर बात हो रही है चरवाहों की, तो आपको अगर समझ में आ रहा होगा तो ठीक, नहीं समझ में आ रहा है तो मैं थोड़ा, थोड़ा सा शॉर्ट में आपको समझाता हूं, बताता हूं। अब देखिए, यहां पर आप अगर कभी बाजार गए होंगे, मेरा मतलब है कभी बाहर घूमने निकले होंगे अपने परिवार के साथ, तो आपने कई लोगों को देखा होगा जो कि इस प्रकार के बहुत सारे भेड़ बकरियां या फिर गाय वगैरह लेकर घूमते हैं। ये जो लोग होते हैं ये कौन होते हैं? चरवाहे होते हैं। अब ये जिन चरवाहों की हम यहां पर बात कर रहे हैं, वे चरवाहे ऐसे नहीं होते हैं कि अपने घर से निकले और अगल-बगल जानवरों को चराकर वापस घर आ गए। जी नहीं, वैसे चरवाहों की हम बात नहीं कर रहे हैं। यहां पर हम कुछ खास तरीके के चरवाहों की बात करने वाले हैं। ये एक प्रकार के घुमंतु चरवाहे होते थे, मतलब या फिर आप कह सकते हैं घुमंतु परिवार होते थे। चरवाहे नहीं भी हो, दूसरे काम भी करते हो, लेकिन घुमंतु परिवार होते थे। अब ये कैसे काम करते थे, ये कैसे रहते थे? तो देखिए, ये हमारा भारत है। अब भारत में बहुत सारे इलाकों में अलग-अलग प्रकार के समुदाय रहते हैं जो कि इसी प्रकार के चरवाही का काम करते हैं। अब यहां पर अगर आप नजदीक से देखें तो जैसे उदाहरण के लिए बात करें तो उदाहरण के लिए हम यहां पर बात करने वाले हैं कुछ खास समुदायों के बारे में। उनके कुछ तस्वीर वगैरह मैं आपको दिखाऊंगा। ये लोग क्या करते थे कि देखिए, ये लोग कहीं भी एक जगह पर अपना घर बनाकर नहीं रहते थे, समझ गए, इनका कोई एक निश्चित घर नहीं होता था। तो ये लोग क्या करते थे, ये लोग ऐसा करते थे कि भाई जब गर्मी का मौसम होता था तब ये हिमालय पहाड़ियों के ऊपर चले गए। हिमालय पहाड़ के ऊपर जो घास वगैरह है वहां पर अपने जानवरों को घास चरा दिया और जब सर्दी का दिन आ गया, जब हिमालय पहाड़ के ऊपर बर्फ जम गई, तो नीचे के मैदानी इलाके में आ गए, जहां पर समतल भूमि होती है, जहां पर खेती होता है, वहां पहुंच गए और वहां पर एक प्रकार से अपने जानवरों को चरा दिया। तो इस प्रकार से ये जो समुदाय होते थे, ये जो परिवार होते थे, मतलब अभी भी होते, अभी भी बड़ी संख्या में आपको दिख जाएंगे। तो ये जो लोग हैं, ये लोग इसी प्रकार से चरवाही करके अपना जीवन यापन करते थे और इसी प्रकार से ये लोग रहते थे। जैसे उदाहरण के लिए आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर आप गुज्जर बकरवाल जो समुदाय है उनके व्यक्तियों को देख रहे हैं, ये इस प्रकार से झुंड के झुंड जानवरों को पालते हैं, रखते हैं, ठीक है। अब इसी प्रकार से कई और समुदाय हैं, मतलब बहुत सारे समुदाय हैं जो कि इसी प्रकार से जीवन जीते हैं। अब यहां पर गद्दी समुदाय के लोगों को आप देख रहे हैं। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे और भी ये जैसे ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये हिमालय के ऊपरी इलाके शिवालिक के इलाके की तस्वीर है। ये इलाका बर्फ से ढक जाता है ठंडी के दिनों में, लेकिन जब गर्मी के दिन आते हैं तो इस तरीके से यहां पर हरियाली हो जाती है। आते हैं ये लोग यहां पर जानवर चराते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि सभी के सभी जो समुदाय हैं, ये जो चरवाहे हैं, ये आपको सिर्फ और सिर्फ हिमालय पर रहते हैं, नहीं, पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, ऐसी बात नहीं है। आपको महाराष्ट्र में भी मिलेंगे, इसके अलावा आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, अलग-अलग इलाके में अलग-अलग समुदाय हैं जो कि इसी प्रकार से अपना जीवन जीते हैं और इसी प्रकार से अपनी रोजी रोटी चलाते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और चैप्टर को पढ़ते हैं कि चैप्टर में क्या हमें हमें एक प्रकार से बताया जा रहा है। यहां पर आपके लिए यह जानना जरूरी था कि हम किन चरवाहों की बात कर रहे हैं और इनका जीने का तरीका क्या था, ठीक है। तो मैं बार-बार था बोल दे रहा हूं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सारे समुदाय खत्म हो गए, ये आज भी जीवित हैं, लेकिन पहले जितना आसान था इनका जीवन और जितनी आसानी से अपनी रोजी रोटी चला लेते थे, वैसा अब ये नहीं कर पाते हैं। अब ये एक प्रकार से अपनी पुरानी रोजी रोटी को छोड़कर ये इनमें से बहुत सारे लोग जो थे उन्होंने अपने पक्के घर बना लिए, एक ही जगह पर रहने लगे, नौकरी करने लगे, मतलब पुराने तौर तरीकों को बहुत सारे लोग छोड़ चुके हैं, ठीक है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि इस अध्याय में आप घुमंतु चरवाहों के बारे में पढ़ेंगे। किस प्रकार के चरवाहे? घुमंतु चरवाहों के बारे में हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, जो कि मैंने आपको बताया है, ठीक है। अब घुमंतु ऐसे लोग होते हैं जो किसी एक जगह पर टिक कर नहीं रहते, बल्कि रोजी रोटी के जुगाड़ में यहां से वहां घूमते रहते हैं। देश के कई हिस्सों में हम घुमंतु चरवाहों को अपने जानवरों के साथ आते जाते देख सकते हैं। जो बात मैंने कही वही चीज यहां पर लिखी गई है कि भाई देखो, हम यहां पर घुमंतु चरवाहों की बात कर रहे हैं। घुमंतु कहने का मतलब क्या? जो कि एक जगह पर ना टिके, बल्कि एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहे अपनी रोजी रोटी के तलाश में, वही उसी को हम घुमंतु कहते हैं। अब इस प्रकार के जो चरवाहे होते हैं, इनके पास क्या होता है? एक टोली होती है भेड़ बकरियों की, मतलब एक प्रकार से भेड़ बकरियों का झुंड होता है जिनको अपने साथ ये लेकर चलते हैं। तस्वीर मैंने आपको अभी तुरंत दिखाया, और इसको रेवड़ कहते हैं या फिर झुंड भी आप कह सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे समुदाय हैं जो ऊंट पालते हैं, बहुत सारे समुदाय हैं जो कि गाय भैंस वगैरह पालते हैं, और बहुत सारे ऐसे समुदाय हैं जो कि आपके भेड़ वगैरह को पालते हैं, ठीक है। अब यहां पर आप सोचते हैं, यहां पर सवाल आपसे पूछता है कि क्या उन्हें देखकर आपने कभी इस बारे में सोचा है कि वे कहां से आए हैं और कहां जा रहे हैं? भाई आप अगर उनको रास्ते में देखिएगा कि एक साथ हजारों की संख्या में बकरियां लेकर या फिर भेड़ लेकर या फिर ऊंट लेकर वो जा रहे हैं, तो कहां जा रहे हैं वो लोग, कहां से आ रहे हैं? तो भाई उनका काम ही यही है, मतलब वो इसी प्रकार से जीवन जीते हैं। सर्दियों में दूसरी जगह पर, गर्मियों में दूसरी जगह पर, इस प्रकार से वो एक प्रकार से अपना जीवन जीते हैं। अब यहां पर आगे आपसे बात की जा रही है कि देखिए देखिए अगर आप इतिहास पढ़ रहे हैं, अगर आप भूगोल पढ़ रहे हैं, अर्थव्यवस्था पढ़ रहे हैं, कहीं भी अगर समुदाय समाज की आप बात कर रहे हैं, तो वहां पर सभी समुदायों की बात होती है। जैसे जैसे कि राजा कौन था, उस समय में मंत्री कौन था, उस समय में आम जनता कौन थी, कौन से समुदाय थे, नहीं थे, सारी चीजें बात होती हैं। लेकिन जब भी आप इतिहास पढ़िएगा तो वहां पर आपको चरवाहों के बारे में उतना जिक्र नहीं मिलता है, चरवाहों के बारे में उतनी बात नहीं होती है, क्योंकि इनका इतिहास एक प्रकार से उतनी अच्छी तरीके से लिखा नहीं गया है या फिर एक प्रकार से किसी को उतना ज्यादा जानकारी नहीं है। और इनके बारे में पढ़ने पर ऐसा लगता है कि इनका जीवन एक प्रकार से उतना महत्वपूर्ण भी नहीं है, क्योंकि इनके बारे में कभी हमें पढ़ाया ही नहीं गया है, कहीं कभी इनके बारे में बात ही नहीं होती है। आप जब भी समाज के बारे में सोचते हैं तो इनका नाम कहीं भी आता ही नहीं है। क्यों नहीं आता है भाई? क्योंकि किसी को कुछ पता नहीं है, लोग इनके बारे में लिखते ही नहीं है, क्योंकि इनका एक जगह ठिकाना नहीं है, ये लोग इधर-उधर मूव करते रहते हैं। तो इसीलिए हम यहां पर इनके बारे में जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि ये अपना जीवन यापन कैसे करते थे, कैसे इनका जीवन चलता था, और जब भारत में अंग्रेजी शासन आया, एक प्रकार से आधुनिक समाज बन गया, तब इनके जीवन में क्या कठिनाई आई, क्या परेशानी आई। समझ गए? ये चीजें हम यहां पर बात करने वाले हैं। यहां पर यही चीज कहता है कि अक्सर मान लिया जाता है कि ये, ये ऐसे लोग हैं जिनके लिए आज की आधुनिक दुनिया में कोई जगह नहीं है, जैसे उनका दौर बीत चुका है। इसी प्रकार से लोग सोच लेते हैं कि यार ये तो चरवाहों वाला जीवन पुराना होता था, अब ऐसा थोड़ी चलता है, अब ऐसे थोड़े ही लोग जी पाएंगे, ऐसे नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें। तो यहां पर हम क्या करने वाले हैं, पहले तो हम भारत के समाज में देखेंगे कि भारत में कौन-कौन से चरवाहे हैं, कौन-कौन से चरवाहे समुदाय हैं। फिर हम देखेंगे कि भारत में अंग्रेजी शासन का उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, और फिर आगे हम बात करेंगे अफ्रीका की, और वहां पर देखेंगे कि जो चरवाहे समुदाय थे उनका क्या प्रभाव पड़ा, उन्होंने कैसे एक प्रकार से चीजों को मैनेज किया। तो यहां पर हमारे सामने पहला टॉपिक आ जाता है। पहला टॉपिक कौन सा है? घुमंतु चरवाहे और उनकी आवाजाही।
तो हम यहाँ पर इस टॉपिक में क्या बात करेंगे? हम इस टॉपिक में बात करेंगे कि भारत में कौन-कौन से समुदाय हैं, किस-किस इलाके में रहते हैं, उनका जो एक प्रकार का मूवमेंट होता है, एक इलाके से दूसरी जगह आवाजाही होता है, वो क्यों होता है, कैसे होता है, वो कहां जाते हैं। तो यहां पर हम ऐसा नहीं है कि सभी समुदाय के इतिहास को पढ़ेंगे, जी नहीं, हम यहां पर यह समझने की कोशिश करेंगे कि भारत के अलग-अलग इलाके में किन कारणों से ये घुमंतु समुदाय एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, कैसे जाते हैं, क्या इनके लिए मायने रखता है, ये सारी चीजें हम यहां पर बात करने वाले हैं। अब सबसे पहले यहां पर हमारा टॉपिक है 1.1। यहां पर हम बात करने वाले हैं पहाड़ों में। मतलब कि जो हमने शुरू में कहा, मैंने शुरू में कहा कि भाई देखो पहाड़ों में क्या होता था, पहाड़ के ऊपर चले गए, पहाड़ के नीचे आ गए। तो इस प्रकार का जो मूवमेंट होता है वहां पर समुदाय कैसे काम करते हैं, कैसे रहते हैं, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले बात की गई है जम्मू कश्मीर की, कि जम्मू कश्मीर में एक समुदाय है जिसका नाम क्या है, जो गुज्जर बकरवाल समुदाय, ठीक है। ये जो समुदाय है, इस समुदाय के लोग भेड़ बकरियों को पालते हैं और इनके बड़े-बड़े रेवड़ रखते हैं। अब रेवड़ शब्द का मतलब क्या हुआ, झुंड, मतलब कि 100, 200, 500 जो जानवर हैं उनका झुंड रखते हैं, जिसको कि रेवड़ यहां पर कहा जाता है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि इस समुदाय के अधिकतर लोग अपने मवेशियों के लिए चारागाहों की तलाश में भटकते भटकते 19वीं सदी में यहां आए थे। मतलब ये जो लोग हैं ये 19वीं सदी में यहां पर पहुंचे हैं। अब कहां से पहुंचे उसके बारे में यहां पर एक प्रकार से जानकारी नहीं है, क्योंकि इनका इतिहास कहीं भी लिखा नहीं गया है, ठीक। अब यहां पर कहता है कि जैसे जैसे समय बीतता गया ये लोग यहीं के होकर रह गए, मतलब यहीं पर रहने लगे, ठीक है, और यहीं बस गए। इसके बाद वे सर्दी गर्मी के हिसाब से अलग-अलग चारागाहों में जाने लगे। तो यहां पर यह सबसे महत्वपूर्ण है कि जो गुज्जर बकरवाल समुदाय के लोग हैं ये सर्दी गर्मी के हिसाब से अपना स्थान बदलते हैं, ठीक है। अब यहां पर ये लोग क्या करते हैं, ये जब भी जाड़े का सीजन आता है, मतलब जब भी सर्दी का मौसम आता है, इस समय ये आ, क्या करते हैं, नीचे के इलाके में आ जाते हैं। नीचे इलाके मतलब, मतलब हिमालय के नीचे वाले इलाके में पहुंच जाते हैं, क्योंकि ऊंची पहाड़ियां जो हैं वो बर्फ से ढक जाती हैं, तो वो शिवालिक के निचली पहाड़ियों में आकर डेरा डाल देते हैं, ठीक है। अब यहां पर आपको समझना होगा कि शिवालिक मतलब क्या बात हो रहा है। तो इस चीज को आपने एक प्रकार से पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, आपने भूगोल में पढ़ा होगा, लेकिन मैं यहां पर शॉर्ट में आपको बता देता हूं। अब यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आपको पढ़ा पता है, भूगोल में आपने पढ़ा है कि जो हिमालय है उसमें हिमालय की जो पूरी श्रेणी है उसमें तीन श्रेणियां हैं, मुख्य तीन श्रेणियां हैं। पहला तो आपका क्या हो गया, सबसे जो ग्रेटर हिमालय हम कहते हैं। उसके बाद आपका, एक सेकंड मैं तस्वीर है आपको दिखाता हूं, ये देखिए, ये देखिए हिमालय का स्ट्रक्चर है। हिमालय के इस स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं कि सबसे इधर क्या है, हिमाद्री है। एक पर मतलब क्या, सबसे ऊंची पहाड़ियों वाली श्रेणी। उसके बाद आपका एक मिडिल हिमालय आता है और नीचे जो सबसे छोटे पहाड़ों वाला जो रेंज है उसको हम क्या कहते हैं, शिवालिक कहते हैं। ठीक है, अब ये शिवालिक जो है एक प्रकार से इसी इलाके में आकर, इसी इलाके में आकर ये लोग रहते हैं। कब? कब? सर्दियों के दिनों में। और जब सर्दी खत्म हो जाती है, जब गर्मी का मौसम होता है, तो ये लोग ऊपर के इलाके में पहुंच जाते हैं, यहां पर अपने जानवरों को चराते हैं। ठीक है, गुज्जर बकरवाल समुदाय के बारे में हम यहां पर बात कर रहे हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बात करें तो एक सेकेंड मैं तस्वीर फिर से दिखाता हूं। हाँ, ये देखिए, अब यहां पर देखिए, यहां पर यही चीज है कि भाई देखो हिमालय है, हिमालय में तीन श्रेणियां, यहां पर तीन श्रेणियां नहीं बनाई गई हैं। उसके बाद भाभर, तराई, ये सारा आपका मैदानी इलाका हो जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, तभी आपको ये चीजें समझ में आएंगी कि यहां पर किस चीज की बात हो रही है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि जाड़ों में निचले इलाके में मिलने वाली सूखी झाड़ियां ही उनके जानवरों के लिए चारा बन जाती हैं। जाड़े के समय में कहां आ जाते हैं ये? हिमालय के निचले इलाके में आ जाते हैं। और निचले इलाके में आ जाते हैं तो क्या हो जाता है, यहां पर इनको सूखी झाड़ियां मिलती हैं और इसी सूखी झाड़ी को अपने जानवरों को ये लोग चराते हैं। और जब अप्रैल के समय में एक प्रकार की गर्मी आ जाती है, गर्मी का मौसम आ जाता है, उस समय ये लोग उत्तर दिशा की ओर जाने लगते हैं। उत्तर दिशा कहने का मतलब क्या, हिमालय की ऊंचाइयों पर जाने लगते हैं, हिमालय के ऊंचे इलाकों पर जाने लगते हैं। तो उस चीज को जरा सा देखिए तस्वीर में, क्योंकि तस्वीर से आपको समझने में ज्यादा आसानी होगी। मतलब ये आपका नीचे वाला इलाका हो गया और नीचे वाला इलाका हो गया तो इसके साथ क्या हो गया, इसके बाद ये लोग इस तरफ ऊपर की ओर जा रहे हैं, हिमालय की तरफ जा रहे हैं, हिमालय की ऊंचाइयों पर जा रहे हैं। यहां पर ऊंची श्रेणियां जहां जहां उजला आपको दिख रहा है, ये ऊंचा वाला इलाका है, इस ओर चले जाते हैं। ऐसा ये लोग कब करते हैं, गर्मी के मौसम में। अब जब गर्मी खत्म हो जाती है तो ये हिमालय से नीचे आ जाते हैं, नीचे वाले इलाके में वापस आ जाते हैं और यहां पर एक प्रकार से अपना फिर से जो भी करना है वो करते हैं। मतलब जीवन यापन सर्दी के दिनों में निचले इलाके में और गर्मी के दिनों में ऊंचे इलाके में ये लोग करते हैं। ठीक है, तो यहां पर अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि आगे यहां पर क्या बात की गई है। तो आगे यहां पर कहता है कि भाई गर्मियों के चारागाहों के लिए, ओ यहां पर उत्तर दिशा में गर्मियों की चारागाहों के लिए मतलब पहाड़ों पर ये लोग ये लोग जानवरों को चराते हैं। इस सफर में कई परिवार काफिला बनाकर साथ साथ चलते हैं। वे पीर पंजाल के दर्रों को पार करते हुए कश्मीर की घाटी में पहुंचते हैं। जैसे ही गर्मियां शुरू होती हैं, जमी हुई बर्फ की मोटी चादर पिघलने लगती है और चारों तरफ हरियाली छा जाती है।
भाई हिमालय पर क्या है, सर्दियों में गर्मी, सर्दियों में बर्फ हो जाती है, गर्मी बढ़ती है तो वो बर्फ पिघल जाती है, और बर्फ जब पिघल जाती है तो वहां पर क्या हो जाता है, फिर से हरियाली आ जाती है। मैंने हरियाली की तस्वीर आपको थोड़ी देर पहले दिखाई थी, उस चीज से आप समझ सकते हैं कि वहां पर कैसे जानवरों को चराया जाता है। अब यहां पर कहता है कि यहां पर ये जो चरवाहे होते हैं गुज्जर बकरवाल, ये ऐसा नहीं है कि एक परिवार अकेले चलता है, जी नहीं, यहां पर कई सारे परिवार एक साथ झुंड बनाकर चलते हैं, जिनको कि काफिला कहा जाता है, काफिला बनाकर चलते हैं, और ये पीर पंजाल के दर्रों को पार करके कश्मीर घाटी में पहुंचते हैं, और यहां पर यही चीज जो इनको करना है वो करते हैं, ठीक है। अब यहां पर यही चीज है कि क्या होता है, यहां पर जब एक प्रकार से बर्फ हट जाती है तो बर्फ हटने के बाद यहां पर जो घास उगती है उससे मवेशियों का पेट भी भर जाता है और इनको बहुत ही अच्छा सेहतमंद खुराक मिल जाता है जानवरों को। तो जानवर जो है उनका एक प्रकार से जीवन यापन अच्छी प्रकार से होता है, क्योंकि उनको एक अच्छा डाइट, अच्छा भोजन मिलता रहता है। और जब यहां पर सितंबर के अंत में, मतलब कि एक बार एक तरीके से सर्दी की शुरुआत होने वाली होती है, तब यहां से फिर से अपना क्या करते हैं, बोरिया बिस्तर समेट लेते हैं और फिर से वापस नीचे की ओर जाने लगते हैं, हिमालय के निचले इलाके में जाने लगते हैं, ठीक है। जब पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ जमने लगती है तो वो निचली पहाड़ियों की शरण में चले जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इनका मूवमेंट होता है, किसका, गुज्जर बकरवाल समुदाय का। अब इसके बाद यहां पर बात करें तो अब यहां पर आगे बढ़ते हैं हम लोग दूसरे समुदाय की बात करते हैं। यहां पर हिमाचल प्रदेश इलाके में एक समुदाय रहता है जिसका नाम है गद्दी, गद्दी समुदाय, ठीक। अब यहां पर गद्दी समुदाय के लोग भी क्या करते हैं, इसी प्रकार से मौसम के आधार पर ऊंचाई नीचाई की ओर मूवमेंट करते रहते हैं। मतलब सर्दी होगा तो निचले इलाकों में, अगर गर्मी होगा तो ऊंचे पहाड़ के ऊंचले इलाकों में, ठीक है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि ये लोग भी मौसमी उतार चढ़ाव का सामना करने के लिए इसी तरह सर्दी गर्मी के हिसाब से अपनी जगह बदलते रहते हैं। वे भी शिवालिक निचली, शिवालिक की निचली पहाड़ियों में अपने मवेशियों को झाड़ियों में चराते हुए जाड़ा बिताते थे। अप्रैल आते आते वे उत्तर की तरफ चले जाते और पूरी गर्मियां लाहौल और स्पीति में बिता देते। जब बर्फ पिघलती और ऊंचे दर्रे खुल जाते तो उनमें से बहुत सारे ऊपरी पहाड़ियों में स्थित घास के मैदान में जा पहुंचते थे। यहां पर ये लोग भी क्या करते थे, ये लोग भी एक प्रकार से जब सर्दी के दिन होती थी तब सर्दी के दिनों में निचले इलाके में ही रहते थे। नीचे इलाके कहने का मतलब क्या है, मतलब एक प्रकार से आप यहां पर देखें, यहां जो ये इलाका है ये क्या है, हिमालय का नीचे का इलाका है, हिमालय का निचला इलाका। यहां पर क्या होगा, सर्दी कम होगी। क्यों सर्दी कम होगी भाई, यहां पर ऊंचाई कम है, इस वजह से सर्दी कम होगी। तो यहां पर आपको घास चारा जो भी मिले जानवरों को खिला लेना है। लेकिन जब गर्मी होने लगेगी, गर्मी के दिनों में इस इलाके में बर्फ पिघलेगी, इस इलाके में बर्फ पिघलेगी तो यहां पर घास उगेगा।
तो ये लोग यहाँ चले जाएँगे, गर्मी में क्या करेंगे, अपने जानवरों को यहाँ घास खिलाएँगे, और जब गर्मी के बाद सर्दी फिर से आने लगेगी तो यहाँ से ये फिर से नीचे आ जाएँगे। ठीक है, इस प्रकार से इनका मूवमेंट होता है, इस प्रकार से ये जगह बदलते हैं अपना, ताकि जानवरों को अच्छा चारा, अच्छा पोषण ये लोग प्रोवाइड कर सके, दिला सके। तो ये तस्वीर बार बार मैं दिखा रहा हूँ कि ऊंचाई पर हिमालय के उचले इलाकों में, मतलब बहुत ऊँचे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, बीच के इलाकों की बात हो रही है। वहाँ पर क्या होता है, जब गर्मी होता है तो इस प्रकार से आपका क्या बन जाता है, मैदान बन जाता है। और यहाँ पर कई सारे छोटे-छोटे जानवर दिख रहे हैं आपको, शायद क्लियर नहीं दिख रहा होगा, जो कि यहाँ पर क्या कर रहे हैं, चर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर और भी आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम कहाँ की बात कर रहे हैं, उत्तराखंड, सॉरी हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं तो हिमाचल प्रदेश में ये लोग क्या करते हैं, जो गर्मी का दिन होता है, गर्मी के दिनों में कहाँ चले जाते हैं, लाहौल स्पीति के इलाके में चले जाते हैं, और सर्दी के दिनों में यहाँ पर नीचे के इलाके में आ जाते हैं। इस प्रकार से गद्दी समुदाय का क्या होता है, मूवमेंट होता है। अब यहाँ पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर क्या कहता है देख लेते हैं। तो यहाँ पर यही चीज कहता है कि सितंबर तक वे दोबारा वापस चल पड़ते हैं। वापसी में वे लाहौल और स्पीति के गाँव में एक बार फिर कुछ समय बिताने के लिए रुकते हैं। मतलब यहाँ पर क्या हुआ, मतलब यही चीज कि भाई सर्दी के दिनों में निचले इलाके में रहना है, गर्मी के दिनों में उचले ऊँचे इलाकों में रहना है, हिमालय के उचले ऊँचे हिस्सों में रहना है। और यहाँ पर आते समय लाहौल स्पीति के गाँव में यहाँ पर रुकते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक और चीज है जो कि शॉर्ट में लिखा गया है, समझ लीजिए कि यहाँ पर देखिए ये जो समुदाय थे, ये जिस इलाके में मूवमेंट करते थे वहाँ पर आबादी बहुत कम थी, तो वहाँ पर बहुत सारे जमीन ऐसे थे जो कि खाली थे। तो ये लोग जो हैं अपने काम को, मतलब कि एक प्रकार से ऊपर नीचे हिमालय पर करने के साथ साथ ये किसी किसी जगह पर फसल की रोपाई भी करते थे। तो क्या करते थे, जाने समय फसल लगा दिया, आने समय फसल काट लिया और अपना चल गए। तो इस प्रकार से ये लोग क्या करते थे, ये लोग फसल काटते भी थे, सर्दियों की बुआई करके आगे चल जाते थे और फसल को छोड़ देते थे उगने के लिए। तो इस प्रकार से ये लोग खेती भी करते थे। या आगे यहीं पर कहता है कि यहाँ से वे अपने रेवड़ लेकर शिवालिक की पहाड़ियों में जाड़ों वाले चारागाहों में चले जाते और अगली अप्रैल में भेड़ बकरियाँ लेकर वे दोबारा गर्मियों के चारागाहों की तरफ रवाना हो जाते। मतलब क्या हुआ, मतलब कि जो गर्मी है, सर्दी है, मौसम है, मौसम के आधार पर अपने जगह बदलते थे, क्योंकि हर जगह पर मौसम के आधार पर अलग-अलग मौसम होता है। जैसे अगर आप गर्मी के दिनों में आए तो आपके जो यूपी का इलाका है, दिल्ली का इलाका है, वहाँ बहुत गर्मी पड़ती है। लेकिन अगर आप हिमालय पर बैठे होंगे, कश्मीर में बैठे होंगे, तो वहाँ आपको गर्मी नहीं लगेगा, वहाँ मजा आएगा कि भाई बहुत मौसम अच्छा है। लेकिन सर्दी के दिनों में आपका जो हिमालय है ना, जो कश्मीर है, वहां पर आपको जैकेट पहनना पड़ेगा, बर्फ जम जाएगा, इतनी सर्दी होती है। लेकिन अगर आप यूपी में घूमेंगे तो आपको मजा आएगा, आपको बर्फ नहीं जमेगा। तो इसी वजह से अलग-अलग मौसम में अलग-अलग जगहों पर अलग प्रभाव पड़ता है। घास के मैदान होते हैं, मतलब घास उगता है अलग-अलग जगहों पर। सर्दी के दिनों में पहाड़ पर घास नहीं उगेगा हिमालय पर, क्योंकि वहां पर बर्फ जमे होते हैं। लेकिन गर्मी के दिनों में आपका यूपी में या फिर दिल्ली में घास नहीं उगेगा, क्योंकि वहां गर्मी बहुत ज्यादा होती है और हिमालय पर बहुत अच्छा घास उगेगा। इसी वजह से ये जो जानवर हैं अलग-अलग मौसम में अलग-अलग जगहों पर अपने सॉरी, ये जो कबीले हैं ये अलग-अलग मौसम में अलग-अलग जगहों पर अपने जानवरों को चराते थे। इसी वजह से ये लोग अपने जगह वगैरह बदलते थे। तो अब यहां पर हमें आगे बढ़ना है और आगे अब हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड में दो इलाके हैं, गढ़वाल और साथ में कुमाऊं। इन दोनों इलाकों में किस प्रकार से जो लोग होते हैं, जो चरवाहे होते हैं, कैसे इनका मूवमेंट होता है, ये हमें समझना है। लेकिन इससे पहले हम लोग को क्या समझना होगा कि यहां पर किस इलाके की हम बात कर रहे हैं। अब यहां पर अभी तक हमने क्या बात किया, अभी तक हमने एक प्रकार से जम्मू कश्मीर में जो चरवाहे थे उनका कैसे मूवमेंट था यह समझ लिया। उसके बाद हमने हिमाचल प्रदेश की बात कर ली। इसके बाद अब हम यहां पर उत्तराखंड की बात कर रहे हैं। उत्तराखंड में दो इलाके हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं। पहला आपका गढ़वाल जो कि आपको हिमाचल प्रदेश की तरफ है और दूसरा कुमाऊं जो कि इस तरफ है, ठीक है। इन दोनों इलाकों में किस प्रकार से मूवमेंट होता है, किस प्रकार से आवागमन होता है चरवाहों का, यह चीज हमें एक प्रकार से समझनी है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि जो गढ़वाल और कुमाऊं के जो गुज्जर चरवाहे हैं, यहां पर कौन से चरवाहे हैं, गुज्जर चरवाहे, ये सर्दी के दिनों में भाभर के सूखे जंगलों की तरफ और गर्मियों के दिनों में ऊपरी घास के मैदान जिनको कि बुग्याल कहा जाता है, इसकी तरफ चले जाते थे। अब यहां पर इनका मूवमेंट कैसे था, ये लोग सूखे दिनों में कहां आ जाते थे, ये एक भाभर के सूखे घास के मैदान के इलाके में आ जाते थे। अब ये भाभर क्या चीज है भाई, ये हमें समझना जरा सा जरूरी हो जाता है। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आगे मैं आपको जरा सा तस्वीर दिखाना, देखिए ये तस्वीर आप देख रहे हैं, इसमें आप एक प्रकार से समझिए कि भाभर क्या होता है। भाभर एक प्रकार से आप ज्योग्राफी में अच्छे से समझे होंगे। तो यहां पर देखिए हिमालय है, हिमालय का पहाड़ है, हिमालय का पहाड़ जहां खत्म होता है उसके बिल्कुल नीचे जो एक समतल भूमि होती है वहां पर एक प्रकार से बहुत ज्यादा कंकड़ पत्थर इस प्रकार की चीजें पाई जाती हैं। क्यों भाई? क्योंकि यहां से नदियां बहती हैं, नदियां अपने साथ पहाड़ के टुकड़ों को तोड़कर लाती हैं और उनको यहां पर छोड़कर चले जाती हैं भाभर के इलाके में। अब यहां भाभर का इलाका जो है ये पहाड़ से नीचे है, पहाड़ का निचला इलाका है, मतलब पहाड़ के बिल्कुल नीचे जो समतल भूमि होती है ना, बिल्कुल बगल में, वहां पर आपको क्या होगा, यहां पर घास होगा। और यहां पर घास क्यों होगा, मतलब यहां पर एक प्रकार से पहाड़ वाला मौसम नहीं चलेगा बल्कि मैदानी इलाके वाला मौसम चलेगा। यहां पर गर्मी के दिनों में क्या होगा, गर्मी ज्यादा होगी, सर्दी के जिन दिनों में सर्दी कम होगी, मतलब सर्दी ज्यादा होगी, ठीक है। तो यहां पर क्या है, यहां पर आपको जब सर्दी का मौसम होता है तो यहां पर आ जाते हैं, इस इलाके में आ जाते हैं चरवाहे। और जब गर्मी का दिन आता है तो ऊपर हिमालय के ऊपर जो घास के मैदान पाए जाते हैं जिनको बुग्याल कहा जाता है, कहां पर? उत्तराखंड में गढ़वाल और कुमाऊं के रीजन में, वहां ये लोग चले जाते हैं। अब इन दोनों इलाकों की तस्वीर आपको देखना जरूरी है ताकि आप इन चीजों को समझने पाए। तो ये देखिए ऐसा इलाका दिखेगा जब आप हिमालय के बिल्कुल नीचे होंगे ना, हिमालय के बिल्कुल नीचे वाले इलाके में होंगे, वहां पर ऐसी नदियां दिखेंगी, ऐसा ही वहां का एक प्रकार से जमीन आपको मिलेगा। यहां पर घास होते हैं, सूख जाते हैं गर्मी के दिनों में, तो यहां पर घास जो है, सॉरी सर्दी के दिनों में सूख जाते हैं, तो यहां पर सर्दी के दिनों में एक प्रकार से जो चरवाहे हैं वो मौजूद रहते हैं। और जब एक प्रकार से गर्मी का दिन आता है तो बुग्याल में चले जाते हैं ये चरवाहे। अब बुग्याल देखिए इस प्रकार का एक हरा भरा घास का मैदान होता है जो कि पहाड़ पर होता है, हिमालय पर होता है, उत्तराखंड के गढ़वाल और कुमाऊं इलाके में, जिसकी ऊंचाई 3 से 4000 मीटर के बीच होती है। मतलब कि 3 से 4000 समुद्र तल से तीन चार, तीन से 4000 मीटर की ऊंचाई पर हिमालय पर इस प्रकार के घास के मैदान कब मिलेंगे? गर्मी के दिनों में मिलेंगे। इनको क्या कहा जाता है? बुग्याल कहा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहां पर जो चरवाहे होते हैं उनका मूवमेंट होता है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर कहता है कि इनमें से बहुत सारे हरे भरे चारागाहों की तलाश में 19वीं सदी में जम्मू कश्मीर से उत्तर प्रदेश की पहाड़ियों में आए थे और बाद में यहीं पर बस गए। मतलब यह भी एक प्रकार से कहां से आए थे? जम्मू कश्मीर से आए थे। जो हमने गुज्जर बकरवाल देखे थे, शायद उनसे कोई ताल्लुक हो, लेकिन उसके बारे में हमें यहां पर पता नहीं है, समझ गए। तो वहां से आए थे और यहीं पर बस गए, यहीं पर इन्होंने अपना रोजी रोटी चलाना शुरू कर दिया। अब यहां पर आगे कहता है कि सर्दी गर्मी के हिसाब से हर साल चारागाह बदलते रहने का यह चलन हिमालय के पर्वतों में रहने वाले बहुत सारे चारागाह चरवाहा समुदायों में दिखाई देता था। मतलब हिमालय के इलाके में बहुत सारे ऐसे चरवाहा समुदाय हैं जो कि रहते हैं और उनका जो मूवमेंट होता है, आवागमन होता है, वो सर्दी गर्मी के हिसाब से होता है, क्योंकि अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग मौसम में घास मिलते हैं, चारा मिलता है जानवरों के लिए और वो अपने चराने पाते हैं। यहां पर उदाहरण में कुछ और चरवाहे समुदाय के नाम लिखे गए हैं, जैसे भेटिया समुदाय, शेरपा, किन्नौरी समुदाय। ये लोग भी इसी प्रकार से चरवाहे का काम करते हैं और ये सभी समुदाय जो हैं मौसम बदलाव के हिसाब से खुद को ढालते थे और अलग-अलग इलाकों में पड़ने वाले चारागाहों का बेहतरीन इस्तेमाल करते थे। जब एक चारागाह की हरियाली खत्म हो जाती थी या इस्तेमाल के काबिल नहीं रह जाती थी तो वे किसी और चारागाह की तरफ चले जाते थे। एक जगह पर जानवर चरा रहे हैं, चारा खत्म हो गया, नहीं खिला पा रहे हैं, दूसरी जगह चले गए, दूसरी जगह जानवरों को चराने लगे, ठीक है।
इस आवाजाही से चारागाह जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल से भी बच जाता था और उनमें दोबारा हरियाली व जिंदगी लौट आती थी। मतलब क्या हुआ? मतलब एक प्रकार से हुआ कि देखिए कोई भी जगह पर जहां पर घास है, जानवर चरा रहे हैं, वहां पर तभी तक जानवर चरेंगे जब तक अच्छी मात्रा में घास होगा। जब भी वहां पे घास की मात्रा कम हो जाएगी, जानवर दूसरी जगह चले जाएंगे, तो वहां पर घास को फिर से उगने का मौका मिल जाएगा, उसको फिर से हरा भरा होने का मौका मिल जाएगा और एक प्रकार से प्रकृति पर, घास के मैदान पर ज्यादा जोर भी नहीं पड़ेगा। ये एक प्रकार से प्रकृति के साथ संतुलन बनाकर चलने का एक बहुत अच्छा तरीका था, जीवन था, जिससे लोग जो थे वो एक प्रकार से चलते थे। अब यहां पर एक तस्वीर दी गई है कि देखिए यहां पर गद्दी समुदाय के जो लोग हैं वो भेड़ों की ऊन उतार रहे हैं और इस ऊन का क्या करेंगे, एक प्रकार से बिक्री करेंगे। अब देखिए चरवाहे समुदाय जो थे वो क्या करते थे, उनके रोजी रोटी का तरीका क्या था। उनके रोजी रोटी के कई तरीके थे। बहुत सारे समुदाय जो थे वो दूध या फिर मक्खन, मलाई, इन ये चीजें बेचते थे। बहुत सारे समुदाय के लोग जो थे वो इस प्रकार से जो भेड़ बकरियां पालते थे वो इस प्रकार से ऊन वगैरह बेचते थे। बहुत सारे जानवरों को भी बिक्री करते थे। बहुत तरीके के जीवन जीने के इनके तरीके थे, ठीक है। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक है, टॉपिक है 1.2, जिसका नाम है पठारों, मैदानों और रेगिस्तानों में। तो अभी तक हमने जितने भी समुदाय की बात की, उन सभी समुदायों में हमने क्या देखा कि वो मौसम के आधार पर हिमालय के इलाके में ऊपर नीचे आवागमन करते हैं। लेकिन यहां पर अब हम आगे बढ़ने वाले हैं, अब हम आगे बढ़कर ऐसे चरवाहे समुदाय की बात करने वाले हैं जो समुदाय पठार, मैदान और रेगिस्तान इलाकों में रहते हैं। ये जो समुदाय होते हैं ये आपको मौसम के आधार पर, यानी गर्मी बरसात, गर्मी सर्दी के आधार पर इधर उधर नहीं घूमते हैं, बल्कि इनका जो मूवमेंट होता है, एक जगह से दूसरी जगह जो घूमना होता है, वो होता है मौसम के आधार पर। मतलब कि जब एक प्रकार का बरसात का मौसम आ जाए, सूखा का मौसम आ जाए, या फिर एक प्रकार से किसी इलाके में फसल का मौसम है, फसल कटी है, तो इस चीजों को ध्यान में रखकर जो हमारे चरवाहे हैं वो मूव करते हैं हमारे मैदानी, पठारी और रेगिस्तानी इलाकों में। तो यहां पर अगर हम शुरुआत करें तो सबसे पहले हम महाराष्ट्र के साथ शुरुआत करते हैं और महाराष्ट्र में एक चरवाहा समुदाय पाया जाता है जिसका नाम है धंगर समुदाय, ठीक है। अब धंगर समुदाय के लोगों को अगर आप देखना चाहें तो ऐसे इनकी एक वेशभूषा होती है, या फिर इनके पास बहुत सारे भेड़ बकरियां वगैरह होती हैं जो ये पालते हैं। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने कहता है कि इस समुदाय की आबादी लगभग चार लाख सड़सठ हजार थी बीसवीं सदी में, ठीक है। इनमें से ज्यादातर क्या थे, गरड़िए का काम करते थे, यानी कि चरवाही का काम करते थे। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे इस समुदाय के जो कि कंबल और चादर बनाने का भी काम करते थे। लेकिन कुछ लोग इसके अलावा भैंस पालने का भी काम करते थे।
मतलब मिल मिला जुला कर समझिए ये कि ये जो समुदाय है एक प्रकार का चरवाहा समुदाय है जो कि उसी से जुड़ी हुई चीजों का काम करता है, या तो जानवर पालना या फिर आ, कुछ जानवर से जुड़ी हुई चीजें बनाना। अब यहां पर कहता है कि इनका मूवमेंट कैसे होता है, मतलब जो धंगर समुदाय के लोग हैं वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते आते हैं, किन कारणों से जाते आते हैं, ये समझिए। तो कहता है कि जो धंगर गडरिये हैं ये बरसात के दिनों में महाराष्ट्र के मध्य पठारों पठारों में रहते हैं। अब ये मध्य पठार क्या चीज है मैं अभी तुरंत दिखाऊंगा, थोड़ा सा समझिए। तो यहां पर आगे कहता है यह एक अर्ध शुष्क इलाका है जहां बारिश बहुत कम होती थी और मिट्टी भी खास उपजाऊ नहीं थी। चारों तरफ सिर्फ कटीली झाड़ियां होती थीं। बाजरे जैसी सूखी फसलों के अलावा यहां और कुछ नहीं उगता था। मानसून में यह पट्टी धंगरों के जानवरों के लिए एक विशाल चारागाह बन जाती थी। अब देखिए यहां पर आपको समझना होगा थोड़ा सा नक्शा। नक्शे में क्या समझना है, यह समझना है। ये देखिए महाराष्ट्र का आप नक्शा देख सकते हैं जिसमें कि आपको अलग-अलग इलाके दिखाए गए हैं उनकी ऊंचाई के आधार पर। तो ये जो आप पूरा इलाका देख रहे हैं ये एक प्रकार से मैदानी इलाका है, तटीय इलाका है। इसके साथ ही ये आपका मैदानी इलाका है, ये वाला मैदानी इलाका है। लेकिन यहां जो आप एक प्रकार से ये इलाका देख रहे हैं या फिर जो आप एक ऑरेंज कलर में देख रहे हैं, संतरे के रंग में, तो ये इलाका जो है एक प्रकार का पठारी इलाका है। और ये आप कह सकते हैं कि ये इलाका मध्य पठार का इलाका है महाराष्ट्र का। तो यहां पर जब भी मानसून का समय आता था, बारिश का समय आता था, तो ये जो चरवाहे थे धंगर समुदाय के, ये इस इलाके में आकर बैठ जाते थे। क्यों इस इलाके में क्यों? इसका कारण है कि देखिए जो मानसून आता है उसमें इस इलाके में बारिश बहुत कम होती है। इस इलाके में बारिश क्यों कम होती है? यहां पर आपको पश्चिमी घाट के पहाड़ पाए जाते हैं, उनकी वजह से मानसून की हवाएं नहीं पहुंचती हैं और बारिश बहुत कम होता है। इस इलाके में ऐसे बारिश होता है, यहां पर नहीं होता है, ठीक है। तो यहां पर ये आ जाते हैं। अब यहां पर बारिश बहुत कम होती है या फिर कहिए तो नहीं होती है, उस वजह से यहां पर पानी नहीं होगा, पूरा इलाका सूखा हुआ रहेगा। सूखा रहेगा तो यहां पर आपको कोई भी मिट्टी मतलब गीली नहीं रहेगी। यहां पर जो भी पौधे हैं वो सूख जाते हैं बरसात के दिनों में। मतलब पूरे इंडिया में जब आपको बरसात होता है, आपको जब भी मानसून होता है, उस समय यहां पर सूखा हुआ होता है। तो जितने भी घास फूस रहते हैं वो मानसून में यहां पर सूखे हुए रहते हैं, ठीक है। तो यही सूखे हुए घास फूस जो हैं, ये धंगर समुदाय के जो लोग हैं वो अपने जानवरों को खिलाते हैं, चराते हैं। ये पूरा इलाका एक प्रकार का चरवाहा चारागाह बन जाता है धंगर समुदाय के जानवरों के लिए। तो इस प्रकार से इस इलाके में कब आते हैं? बरसात के दिनों में आते हैं धंगर समुदाय, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इलाका सूखा हुआ इलाका है, समझ गए। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि अक्टूबर के आसपास धंगर बाजरे की कटाई करते हैं।
अब बात है कि यहाँ पर अक्टूबर के आसपास यहाँ पर बाजरे एक प्रकार से ये लोग उगाते भी थे और बाजरे की कटाई करते थे। मतलब कि जब मानसून का सीजन चल रहा है उस समय में यहाँ पर आए, कहाँ पर आए? तो मध्य पठार के इलाके में, जिस इलाके को मैंने दिखाया वहाँ पर आए, वहाँ पर बाजरे की फसल की, बाजरे की फसल की कटाई की। क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पर एक प्रकार से बाजरे जैसी सूखी फसल ही केवल उगती है इस इलाके में, समझ गए? तो यहाँ पर आप ये समझिए कि ये लोग खेती भी करते थे इसी इलाके में, ठीक है। आगे कहता है कि चारागाहों की तलाश में पश्चिम की तरफ चल पड़ते थे। कब चल पड़ते थे भाई? अक्टूबर के आसपास। अक्टूबर के समय फसल काटा, बाजरे की फसल काटी और पश्चिम की तरफ चल गए। पश्चिम की तरफ करीब एक महीने भर पैदल चलने के बाद ये लोग अपने रेवड़ों के साथ कोंकण के इलाके में जाकर डारा, डेरा डाल देते थे। अब यहाँ पर कोंकण का इलाका कहाँ है भाई? तो कोंकण के इलाके की बात करें तो यहाँ जो ये वाला इलाका देख रहे हैं ये आपका कोंकण का इलाका कहलाता है। मतलब जो समुद्री तटीय इलाका है ना, उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। इस इलाके से एक महीने तक पैदल चलने के बाद यहाँ पर पहुँचते हैं, यहाँ पर डेरा डाल देते हैं और जो भी चीजें करनी है वो यहीं पर करते हैं। मतलब उसके बाद वहाँ पर कुछ दिनों के लिए ये लोग रह जाते हैं, ठीक। इसके बाद कहता है कि अच्छी बारिश और उपजाऊ मिट्टी की बदौलत इस इलाके में खेती खूब होती थी। अब जिस इलाके, कोंकण इलाके की बात मैंने की, वहाँ पर बारिश बहुत अच्छी होती है, खेती भी यहाँ पर बहुत अच्छी होती है। इस वजह से क्या होगा भाई, पूरा खेत भरा हुआ रहेगा, मतलब अनाज उगेगा तो अनाज से पूरा खेत भरेगा। और जब यहाँ पर अनाज की कटाई होती है उस समय ये लोग वहाँ पर पहुँचते हैं, कोंकण के इलाके में पहुँचते हैं। जब अनाज की कटाई होती है उस समय जो किसान होते हैं वो भी इन चरवाहों का बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं। और वो एक प्रकार से जिस समय धंगर कोंकण पहुँचते थे उसी समय कोंकण के किसानों को खरीफ की फसल काट कर अपने खेतों में रबी की फसल बोने के लिए दोबारा उपजाऊ बनाना होता था। अब क्यों स्वागत करते हैं किसान भाई फसल की कटाई के समय? उस का, कारण यह है कि यहाँ पर जिस समय धंगर लोग पहुँचते थे कोंकण के इलाके में, उस समय कोंकण के किसान जो थे वो खरीफ फसल की कटाई करते थे। अब खरीफ फसल की कटाई होगी या कोई भी फसल की कटाई होगी तो वहाँ पर आपको, आपने एक शब्द सुना होगा ठूंठ। ठूंठ आप नहीं जानते होंगे तो आपने कुछ और इसके बारे में नाम सुने होंगे इस चीज के लिए। तो ये देखिए इस प्रकार के कि भाई खेतों में क्या है, ये ठूंठ है। अब क्या है कि भाई जो जानवर आएँगे चरवाहों के साथ, वो जानवर क्या करेंगे, इन सारे ठूंठों को खाएँगे। इस प्रकार के जो भी आप एक कह सकते हैं खेतों में बच जाते हैं उनको खाएँगे। और इसको खाने के बाद इसको खाने के बाद यहाँ पर एक प्रकार से क्या करेंगे, मल मूत्र विसर्जन करेंगे, पेशाब करेंगे, टॉयलेट करेंगे। तो उससे क्या होगा, यहाँ पर जो खेत हैं, खेत को एक प्रकार से उर्वरक मिल जाएँगे, बहुत उपजाऊ हो जाएगी भूमि, तो इससे किसानों को भी फायदा होगा। तो यहाँ पर क्या होता था कि यहाँ पर जो किसान होते थे वो भी स्वागत करते थे इन धंगर समुदाय के लोगों का, उनके जानवरों का, कि ये जानवर आकर हमारे खेतों को साफ भी कर देंगे और साथ में हमारे खेतों को उपजाऊ भी बना देंगे। अब यहाँ पर रबी और फसल के बारे में जान लीजिए, रबी और खरीफ फसल के बारे में। तो यहाँ पर बताया गया है रबी फसल जो है इनकी कटाई मार्च में होती है, मतलब मार्च के बाद जब हल्का हल्का गर्मी आने लगता है तब शुरुआत होती है। तो रबी एक प्रकार से जाड़े का फसल होता है, ठीक है। और इसके बाद होता है खरीफ, जो कि मानसून का फसल होता है। मानसून जब आने वाला होता है तब इसकी रुपाई की जाती है और सितंबर अक्टूबर में जब मानसून खत्म हो जाता है तब इसकी कटाई हो जाती है, ठीक। तो यहां पर ठूंठ के बारे में बात की गई है। पौधों, पौधों की कटाई के बाद जमीन में रह जाने वाली उनकी जड़ का हिस्सा जो होता है उस, उसकी, उसी को ठूंठ कहा गया है। अब यहां पर आगे यही चीज है कि क्यों ये लोग स्वागत करते थे, क्योंकि उनको अपनी जमीन को एक प्रकार से फिर से उपजाऊ बनाना होता था। यहां पर आगे कहता है कि धंगरों के मवेशी खरीफ के खरीफ की कटाई के बाद खेतों में बची रह गई ठूंठों को खाते थे और उनके गोबर से खेतों को खाद मिल जाती थी। कोंकणी किसान धंगरों को चावल भी देते थे, जिन्हें वे वापस अपने पठारी इलाकों में ले जाते थे, क्योंकि वहां इस तरह का अनाज बहुत कम होते थे। मतलब वहाँ पर कोंकण गए, वहाँ पर एक प्रकार से चारा भी मिल गया उनको जानवरों को, और उनको चावल भी दे दिया किसानों ने, और किसानों को भी फायदा हो गया। तो इससे एक प्रकार का सामंजस्य था और साथ में इनको अनाज भी मिल जाता था, चावल मिल जाता था, तो ये लोग अपने घर भी ले आते थे। क्यों भाई? क्योंकि जिस इलाके में, पठारी इलाके में ये लोग रहते थे, वहाँ पर, वहाँ पर चावल जैसे अनाज नहीं उगते थे या फिर बहुत कम उगते थे। आगे कहता है कि मानसून की बारिश शुरू होते ही धंगर कोंकण और तटीय इलाके छोड़कर सूखे पटा-, पठारों की तरफ लौट जाते थे, क्योंकि भेड़ गीली मानसूनी हालत को बर्दाश्त नहीं कर सकते। जब मानसून आने वाला होता था, मानसून की शुरुआत होती थी, ये फिर से अपने पठारी इलाके में, मध्य जो आपका महाराष्ट्र का इलाका है वहाँ पर पहुँच जाते थे, क्योंकि जो भेड़ होते हैं वो आपको बारिश या फिर गीला मौसम बर्दाश्त नहीं कर सकते। समझ गए? अब ये हमने महाराष्ट्र की बात कर ली। महाराष्ट्र के अलावा दूसरे इलाकों में भी अलग-अलग समुदाय रहते थे। उनमें हम अगर बात करें तो कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के जो सूखे मध्य पठार के इलाके हैं वहाँ भी घास काफी पाए जाते हैं। पत्थरों के इलाके मतलब पथरीला इलाका है, पठार का इलाका भाई पथरीला ही होगा, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे मवेशी, भेड़ बकरी और गडरियों का एक प्रकार का बसेरा होता था। यहाँ भी बहुत सारे ऐसे समुदाय रहते थे जो कि जानवरों को चराने का काम करते थे, मतलब कि चरवाहे समुदाय रहते थे।
कुछ समुदायों के नाम यहां पर बताए गए हैं। जैसे बताया गया है कि जो गोल्ला समुदाय के लोग हैं ये लोग गाय भैंस को पालने का काम करते थे, जबकि कुरुमा और कुरुबा समुदाय के लोग जो थे वो भेड़ बकरियों को पालने का काम करते थे और हाथ से बने हुए कंबल को बेचने का भी काम करते थे। ये लोग जंगलों और छोटे-छोटे खेतों के आसपास रहते थे। वे अपनी जानवरों की देखभाल के साथ-साथ कई दूसरे काम धंधे भी करते थे, जैसे कहीं नौकरी करना हो गया, मजदूरी करना हो गया, इस प्रकार के काम भी करते थे। पहाड़ी चरवाहों के विपरीत यहां के चरवाहों का एक स्थान से दूसरे स्थान जाना सर्दी गर्मी के से तय नहीं होता था। ये लोग बरसात और सूखे मौसम के हिसाब से अपनी जगह बदलते थे। हमने अभी तुरंत देखा कि भाई महाराष्ट्र के किसान कैसे रहते थे, और सॉरी महाराष्ट्र के जो धनगर समुदाय के लोग थे वो कैसे रहते थे। उसी प्रकार से यहां पर भी जो समुदाय हैं, यहां पर भी जो चरवाहे हैं, वो इसी कारण से सूखे और बरसात के मौसम के हिसाब से एक जगह से दूसरे इलाके में आते जाते थे। आगे कहता है कि सूखे महीनों में वो तटीय इलाकों की तरफ चले जाते थे और जबकि बरसात शुरू होने पर वापस चल देते थे। मॉनसून के दिनों में तटीय इलाकों में जिस तरह के गीले दलदली हालात पैदा हो जाते थे वो सिर्फ भैंसों को ही रास आ सकते थे। ऐसे समय बाकी जानवरों को सूखे पठारों में इलाकों में ले जाना जरूरी था। हमने अभी तुरंत क्या देखा? हमने अभी तुरंत देखा कि भाई यहां पर जो हमारे धनगर समुदाय के लोग थे वो भी सूखे, मतलब मानसून का जब सीजन होता था तब पठार के इलाके में रहते थे। जब ठंडी आ जाती थी, मानसून नहीं होता था, बारिश नहीं होता था, तब कोंकण इलाके में चले जाते थे। तो उसी प्रकार से जो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में भी रहने वाले जो समुदाय हैं, ये आपको चरवाहा समुदाय, ये भी इसी प्रकार का मूवमेंट करते थे। अब यहां पर अगर हम लोग इसको समझने की कोशिश करें तो यहां पर आपको मैं जरा सा तस्वीर दिखाना चाहूंगा जिससे कि आपको समझ में आएगा। एक सेकेंड, ये तस्वीर देखिए। इस तस्वीर में हमने महाराष्ट्र की बात की, लेकिन महाराष्ट्र के अलावा दूसरे जो इलाके हैं उसमें भी काफी पठारी इलाके हैं। जैसे यहां पर हमने इस इलाके की महाराष्ट्र की बात तो कर ली, लेकिन यहां पर आपका कर्नाटक आ गया, यहां पर आपका आंध्र प्रदेश आ गया। इन इलाकों में भी अगर आप देखिएगा तो समुद्र के किनारे वाला जो तटीय इलाका है वो एक प्रकार का समतल भूमि है, वहां पर बहुत खेती होती है, बारिश भी बहुत अच्छी होती है। इसी प्रकार से इस तरफ जो पश्चिमी घाट है यहां पर भी काफी बारिश होती है, यहां पर भी एक प्रकार से समतल भूमि है। तो जब, जब मानसून का समय होता है, बारिश का समय होता है, तो जितने भी चरवाहा समुदाय हैं वो इस प्रकार के पठारी इलाकों में रहते हैं, क्योंकि ये इलाका सूखा हुआ रहता है, यहां पर बारिश थोड़ी कम होती है। और यहां पर रहने का कारण यह है कि जो जानवर हैं, जो भेड़ बकरियां हैं, गाय हैं, इन सभी को गीला मौसम अच्छा नहीं लगता है। ये सभी सूखे मौसम में रहना पसंद करते हैं और गीले मौसम में सिर्फ एक जानवर है जिसको बहुत अच्छा लगता है, वो है भैंस। तो जो भी भैंस पालते थे वो यहाँ रह जाते थे, कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन जो भी एक प्रकार से आपको भेड़ पालते थे, बकरी पालते थे या फिर आपको दूसरे जानवर पालते थे, वो सभी सूखे मौसम में पहुंच जाते थे। किस समय में? मानसून के समय में। और जब मानसून खत्म होता था तब कुछ लोग इस तरफ के घाट पर और कुछ लोग इस तरफ के घाट पर चले जाते थे। इस प्रकार से यहां पर जो चरवाहा समुदाय थे इनका आवागमन इस इलाके में भी होता था। और यहां पर अगर हम बात करें आगे, तो आगे हमारे सामने क्या आता है? आगे कहता है कि चरवाहों में एक जाना पहचाना नाम बंजारों का भी आता है। आपने बंजारा नाम सुना होगा। बंजारा क्या है? एक प्रकार का समुदाय है, यह भी चरवाहों का ही एक समुदाय है, ठीक है। ये बंजारे समुदाय के लोग आपको उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र के कई इलाकों में रहते हुए मिल जाएंगे। मतलब पहले तो ये चरवाहे के रूप में रहते थे, आज बहुत सारे लोगों का जीने का तरीका बदल चुका है, लेकिन ये भी आज मौजूद है, ठीक है। ये लोग बहुत दूर दूर तक चले जाते थे और रास्ते में अनाज और चारे के बदले गांव वालों को खेत जोतने वाले जानवर और दूसरी चीजें बेचे, बेचते जाते थे। ये जहां भी जाते अपने जानवरों के लिए अच्छे चारागाह की खोज में रहते। इनका जो एक प्रकार का आना जाना था, इनका तरीका बहुत अलग था। इनका तरीका अलग ये था कि ये मौसम के आधार पर इतना ज्यादा इधर उधर नहीं करते थे। ये लोग एक बार जब निकलते तो बहुत दूर तक सीधे चले जाते, वहां से कहीं और चले जाते, तो एक जगह ये टिक कर नहीं रहते थे। और यहां पर रास्ते में अनाज की बिक्री, चारे की बिक्री या फिर इनको खरीदना, जानवर बेचना, जो भी इनके पास है बेचना, इस प्रकार से व्यापार करके ये लोग चलते रहते थे। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर बात की गई है अब दूसरे इलाके की, ये है आपको रेगिस्तान का इलाका। रेगिस्तान भारत में कहां है भाई? तो राजस्थान में जो थार रेगिस्तान है उसकी बात यहां पर की जा रही है। यहां पर एक चरवाहा समुदाय रहता है जिसका नाम है राइका समुदाय। अब यहां पर बात करें तो यहां पर लोगों का जो एक प्रकार का जीने का तरीका था इस समुदाय का, वो थोड़ा अलग था भारत के दूसरे इलाकों से। क्यों अलग था भाई? क्योंकि यहां का मौसम बहुत अलग है, यहां की मिट्टी बहुत अलग है, यहां पर बारिश जो होती है वो बहुत कम होती है, बिल्कुल ना के बराबर होती है, बारिश का कोई भरोसा नहीं है। तो इस वजह से यहां पर जो लोग हैं वो एक, यहां पर यही चीज कहता है कि बहुत सारे इलाकों में तो दूर दूर तक कोई फसल नहीं होती थी। मतलब जो थार का इलाका है वहां पर कई किलोमीटर, 100 किलोमीटर जाइएगा कोई फसल नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर जो रायका समुदाय के लोग हैं ये खेती का भी काम करते थे और साथ में चरवाहा का भी काम करते थे। क्यों भाई? क्योंकि खेती थोड़ा मोड़ा होता है, खेती में जो मिल गया मिल गया, नहीं मिला तो फिर चरवाहे का काम करो, उससे जो पैसे मिले उससे अपना घर बार चलाओ। तो यहाँ पर जैसे बात करें तो ये जो लोग हैं, रायका समुदाय के लोग हैं, ये बरसात के मौसम में जिस समय बारिश होती है उस समय अपने इलाके में रहते थे, जहाँ इनका गाँव था, जहाँ इनका घर था, वहीं पर रहते थे। जैसे कि कुछ जिले के नाम लिखे गए हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, यहीं पर अपने गाँव में रहते थे, क्योंकि यहीं से इनको अपने जानवरों के लिए भी चारा मिल जाता था और अपने लिए भी अनाज मिल जाता था। लेकिन जब अक्टूबर आता था, अक्टूबर के बाद इनके इलाके में पाया जाने वाला चारागाह सूख जाता था, उसमें चारा बचता ही नहीं था। तो ये अपने चारा चा, जानवरों को चराने के लिए कहीं और उसकी तलाश में, चारागाह की तलाश में निकल जाते थे और अगली बरसात में ही वापस आते थे। अगले बरसात तक ये अपने जानवरों को दूसरे इलाकों में चराते रहते थे। तो इस प्रकार से इनका जो पूरा जीवन था वो चलता था। आगे कहता है कि रायकाओं का एक तबका ऊँट पालता था, जबकि कुछ भेड़ बकरियाँ पालते थे। कुछ लोग ऊँट पालते थे, कुछ लोग भेड़ बकरियाँ पालते थे। जैसे कि तस्वीर में देख सकते हैं, यहाँ पर एक रायका समुदाय का व्यक्ति है जो कि अपने साथ ऊँट लेकर चल रहा है और ये ऊँट पालने का काम करता है। ठीक है, अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर बढ़ते हैं तो आगे और भी काफी सारे तस्वीर हैं। यहाँ पर आपको ऊँट मेला लगा हुआ है, जहाँ पर कि आपको रायका समुदाय के लोग बहुत बड़ी मात्रा में आते हैं अपने ऊँट वगैरह को बेचने के लिए और जानवरों को बेचने के लिए साथ में। तो यहाँ पर यह भी तस्वीर देख सकते हैं, ये तस्वीर पुष्कर के ऊँट मेले का है। यहाँ पर भी ऊंटों की खरीद बिक्री वगैरह होती है। तो इसी चीज को हम आगे देखते हैं कि आगे यहाँ पर क्या कहता है। तो यहाँ पर आगे कहता है कि आगे यहीं पर है, ओ सॉरी यहीं पर थोड़ा सा इस तरह हम देख सकते हैं कि चरवाहा समुदायों की जिंदगी कई चीजों के बारे में काफी सोच विचार करके आगे बढ़ती थी। उन्हें यह ध्यान रखना होता था, इस बात का हमेशा ख्याल रखना पड़ता था कि उनके रेवड़ एक इलाके में कितने दिन रह सकते हैं, उन्हें कहां पानी और चारागाह मिल सकते हैं। उन्हें न केवल एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने का सही समय चुनना पड़ता था, बल्कि यह भी देखना पड़ता था कि उन्हें किन रास्तों से गुजरने की छूट मिल सकती है और किन इलाकों से नहीं। तो यहाँ पर आपको, आप अगर ये सोच रहे होंगे कि बस कहीं ये चरवाहे चले गए, कहीं से आ गए और कहीं भी चरा लिया अपने जानवरों को, तो ऐसा नहीं होता था। यहाँ पर ये जो चरवाहे होते थे इनको बहुत सोच समझकर चलना पड़ता था कि भाई मैं अभी जिस इलाके में हूं यहाँ पर कितने दिनों का अनाज बचा हुआ है, यहाँ पर मेरे जानवरों के लिए कितने दिनों का चारा बचा हुआ है, अब यहाँ से मुझे अगर जाना है तो कहाँ मैं जाऊँ, कहाँ मेरे जानवरों को अनाज चारा मिल जाएगा, और मैं जाऊँगा तो किस रास्ते से जाऊँ, किस गाँव से मुझे जाने का परमिशन मिलेगा, किस गाँव से मुझे परमिशन नहीं मिलेगा, कहाँ मैं रुक सकता हूँ, सभी चीजों का ध्यान रखना होता था। तब इन सभी चीजों को देखकर ये आगे बढ़ते थे।
अब यहाँ पर जब ये रास्ते में जाते थे तो रास्ते में जितने भी गाँव पड़ते थे, जितने भी खेत पड़ते थे, उनके किसानों के साथ भी इनके अच्छे व्यवहार रहने चाहिए, तभी ये एक प्रकार से उनके इलाके से गुजर सकते थे या फिर उनको जो भी चीजें हैं वो मिल सकते थे। जैसे उनके खे, खेतों में घास चर सके, उनको उपजाऊ बनाने के लिए आ, आ, अपने मलमूत्र छोड़ सके, तो उससे ये इनको काफी फायदा मिलता था और एक प्रकार से इनका जरूरत था भी कि जहां से ये गुजरे दोस्ती एक प्रकार का बना कर रखे। अपनी रोजी रोटी की जुगाड़ में उन्हें खेती, व्यापार, चरवाही ये सारे काम करने पड़ते थे। आइए अब देखें कि औपनिवेशिक शासन के दौरान यानी अंग्रेजों के जमाने में चरवाहों का जीवन किस तरह बदला। यानी अब हम यहां पर आगे जो टॉपिक पढ़ेंगे, आगे अब हम बात करेंगे कि ये सारे जो चरवाहे समुदाय थे इनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा जब भारत पर अंग्रेजी हुकूमत का शासन आ गया। अब यहां पर रायका समुदाय के कुछ लोग बैठे हुए हैं, यहां पर लोग अपने वंशावली की बात कर रहे हैं, मतलब हमारे पूर्वज कौन थे, कहां थे, ये सारी चीजें। तो इस प्रकार की चीजें तो आपको लगभग हर गांव में देखने को मिल जाती हैं। मेरे भी गांव में बहुत सारे लोग हैं जो इस प्रकार की बातें करते हैं, हमें भी जानने को मौका मिलता है, सभी लोगों को बताया जाता है। तो यहां पर आप देखिए एक और चरवाहा है, ये मालधारी चरवाहा है, मालधारी समुदाय का, जो कि चारागाहों की तलाश में जा रहा है और ये कच्छ की रन में स्थित है, ठीक है। अब यहां पर आगे हमारे सामने है टॉपिक नंबर दो। टॉपिक नंबर दो क्या कहता है? औपनिवेशिक शासन और चरवाहों का जीवन। यानी जब अंग्रेजों का शासन स्थापित हुआ भारत के ऊपर तो उसका क्या प्रभाव पड़ा, चरवाहों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, ये चीज यहां पर इस टॉपिक में हम समझने वाले हैं। तो यहां पे अगर हम लोग शॉर्ट में बात करें तो सीधे-सीधे ये समझिए कि जब भारत में औपनिवेशिक शासन आया, मतलब कि जब भारत पर अंग्रेजों का शासन आ गया, तो उससे चरवाहों का जीवन एक प्रकार से पहले से बहुत ज्यादा खराब हो गया या फिर उनकी जिंदगी बदतर हो गई। उसका कारण यह था, उसका कारण था कि भाई उनके जो चारागाह थे वो काफी सिमट गए। सिमट गए कहने का मतलब है कि भाई पहले जिन जगहों पर वो अपने जानवरों, जानवरों को चरा सकते थे अब नहीं चरा सकते थे। इधर उधर जाने पर उनको कई सारे बंदिशें लगा दी गई और साथ में उनसे टैक्स लिया जाने लगा, लगान लिया जाने लगा जब भी वो एक प्रकार से जंगल में जाते थे, चारागाहों में जाते थे। अब लगान पहले भी चलता था, थोड़ा मोड़ा कहीं कहीं होता था कि लगान उनसे कुछ ले लिया गया, लेकिन अंग्रेजों के जमाने में लगान जो था वो बहुत ज्यादा बढ़ दिया, बढ़ गया। साथ में जो खेती जिन इलाकों में वो करते थे वो वहां पर भी उनको अब आजादी नहीं थी खेती करने की, क्योंकि वहां पर कोई दूसरे किसान आ चुके थे खेती करने के लिए, और उनके जो भी पेशे थे, हुनर थे, सब चीजों पर एक प्रकार से बंदिश लग गई। अब यहां पर क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये चीजें हम समझते हैं। तो यहां पर समझते हैं चार पॉइंट्स आपको समझनी है जिनके आधार पर जिन मतलब जो जो चीजें हुई थी चार चरवाहों के साथ। पहली बात, मतलब कि पहला पॉइंट क्या है भाई जो कि चरवाहों के साथ हुआ था। पहला पॉइंट कहता है कि जो अंग्रेजी सरकार थी वो चारागाहों की जमीन चारागाहों को खेती की जमीन में तब्दील कर देना चाहती थी। सीधा सीधा समझिए कि अंग्रेज चाहते थे कि भारत में क्या हो, भारत में जो भी जमीन है उस पर खेती हो। अब ये चीज आपने पिछले अध्याय में भी पढ़ी थी कि जो अंग्रेज थे वो जंगलों को भी काटकर खेत बढ़ाना चाहते थे और साथ में जो चारागाह थे, जहां पर जानवर चरा करते थे, जहां पर कोई खेती नहीं करता था, वहां पर भी अंग्रेज चाहते थे कि क्या हो, खेती हो। अब यहां पर इसका कारण क्या था? इसका कारण यह था कि जो जमीन पर खेती होती थी उस पर अंग्रेजों को टैक्स मिलता था, लगान मिलता था और अंग्रेजी सरकार की कमाई का बहुत बड़ा हिस्सा इसी लगान से आता था, इसी टैक्स से आता था। तो इसी वजह से जो सरकार थी वो सोचती थी कि अगर खेती का क्षेत्रफल बढ़ेगा, अगर ज्यादा इलाके में खेती होगी तो ज्यादा लोग हमको खेती का टैक्स देंगे। अब टैक्स देंगे तो क्या होगा, हमारी आय में बढ़ोतरी होगी और हम अच्छे से अपना शासन चला नहीं पाएंगे। तो यहां पर खेती बढ़ाने का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद था कि यहां पर क्या हो, यहां पर ज्यादा खेती हो। ज्यादा खेती से क्या फायदा है, एक तो हमको टैक्स मिलेगा और दूसरा फायदा यह है कि यहां पर जो जूट की खेती होगी तो जूट उगेगा, पटसन उगेगा, सॉरी जूट वही पटसन हो जाता है, कपास उगेगा, गेहूं उगेगा और भी ऐसी सारी ऐसी चीजों का उत्पादन होगा जिनकी इंग्लैंड में मांग ज्यादा है। मतलब हम यहां से उगा के इन चीजों को यूरोप में ले जाकर भी बेच सकते हैं और बहुत फायदा कमा सकते हैं। समझ गए? तो यहां पर देखिए एक बात समझाई गई है कि जो अंग्रेजी अफसर थे ना, जो एक प्रकार से सरकार चला रहे थे भारत में, उनको ये लगता था यार अगर जमीन पर खेती नहीं करेंगे तो जमीन पर क्या होगा, क्या हम करेंगे जमीन पर, अगर खेती नहीं होगा तो जमीन तो फिर बेकार है, चाहे उसमें जंगल उगे या झाड़ उगे या फिर वहां पर कोई जानवर चरे, उससे हमको क्या फायदा हो रहा है या फिर किसी को क्या फायदा हो रहा है, कुछ फायदा नहीं हो रहा है। तो फायदा कैसे कमाया जाए? फायदा कमाने का तरीका है, जंगल है तो जंगल काट दो, अगर वहां पर जानवर चरते हैं तो उसको हटा दो, सभी जगहों पर क्या हो, एक प्रकार से खेती हो। खेती से क्या होगा, लगान मिलेगा और साथ में एक प्रकार से उपज भी होगा। लेकिन अगर खेती नहीं होगा तो ना तो लगान मिलेगा, ना ची, कोई चीज उजे उगेगा, वहां पर सिर्फ एक प्रकार से बेकार बेकार में वो जमीन पड़ी हुई रहेगी। समझ गए? यही चीज कहा है कि अंग्रेज ऐसी जमीन को बेकार मानते थे। अब अंग्रेजों का मानना था कि ऐसी जमीनों को खेती लायक बनाना जरूरी है, इसलिए यहां पर अंग्रेजों ने क्या किया, बहुत इलाकों में, देश के बहुत बड़े इलाके में जो भी परती भूमि थी वहां पर परती भूमि विकास के लिए कई सारे नियम बनाए गए, कई सारे इलाकों में नहर बनाई गई, बहुत सारी चीजें की गई, बहुत चीजें की गई ताकि सभी इलाकों में खेती को बढ़ावा दिया जा सके।
तो इसके लिए कानून भी बनाए गए। कानून क्या बनाए गए? जैसे कोई इलाका है, जैसे मान लीजिए कोई जमीन है, इस जमीन का कोई मालिक नहीं है, कोई भी यहां पर ना जाता है ना आता है, कोई इस जमीन का मालिक नहीं है। अब यहां पर अंग्रेजी सरकार को लगता है कि इस जमीन पर हम लोग खेती कर सकते हैं, तो अंग्रेजी सरकार ने कानून बनाया कि जो भी इस प्रकार की जमीन है, बेकार जमीन है, किसी का नहीं है, उसको सरकार कब्जा में ले लेगी। सरकार पहले इसको क्या करेगी, पहले इसको कब्जा कर लेगी और कब्जा करने के बाद क्या करेगी, ये किसी भी व्यक्ति को दे देगी कि लो भैया तुम ले जाओ, फ्री में ले जाओ या थोड़ा सा पैसा दे दो और इस पर जाकर तुम खेती करो। तो इस प्रकार से कई सारे कानून बनाए गए, बहुत सारी चीजें की गई, बहुत सारे टैक्स में छूट दिया गया ताकि इसको, इस जमीन पर खेती की जा सके और खेती के लिए उसको बहुत बढ़ावा दिया गया। समझ गए? तो ऐसे कोई लोग होते थे जो कि इस प्रकार के जमीन को लेते थे, उनको कई बार मुखिया बना दिया जाता था और सारी बहुत सारी चीजें बनाई जाती थी। और इस तरीके से जो जमीन कब्जे में ली गई थी, इनमें से ज्यादातर वो जमीन थी जो कि चारागाह के रूप में यूज होता था। मतलब ये जमीन खाली पड़ी है, इस पर कोई भी खेती नहीं कर रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, किसी का नहीं है जमीन, खाली जमीन है, तो यहां पर अपने आप घास उग जाते हैं। अब घास उग जाते हैं तो यहां पर जानवर चर लेते हैं और चारागाह के रूप में चरवाहे यूज कर लेते हैं। लेकिन सरकार ने इसको कब्जा करके क्या किया, खेत बना दिया। अब खेत बना दिया तो वहां पर खेती होगा तो जानवर कहां से चरेंगे? तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से जो चारागाह थे वो एक प्रकार से सिमटने लगे। पहले बहुत बड़े इलाके इसी प्रकार से खाली पड़े हुए थे, उनका कोई मालिक नहीं था, कोई वहां नहीं जाता था, किसी को कोई मतलब नहीं था। लेकिन सरकार ने उसमें से बहुत सारे हिस्सों को कब्जा करके लोगों को दे दिया कि लो तुम खेती करो, तुम यहीं पर रहो। तो इसलिए क्या हो गया, चरवाहों के लिए चारागाह की कमी हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि सरकार खेती को बढ़ावा देना चाहती थी। अब यहां पर दूसरी बात, दूसरी पॉइंट की जिसकी वजह से यहां पर चरवाहों के जीवन में तकलीफें बढ़ी या फिर उनका जो रोजी रोटी था उस पर दिक्कत हुआ, उसका कारण है जो कि हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था, वो था वन अधिनियम। यहां पर क्या हुआ कि 19वीं सदी के मध्य तक, मतलब कि 1850-60 के आते आते क्या हुआ, देश के जितने भी प्रांत थे उसमें से ज्यादातर प्रांतों में वन अधिनियम पारित किए जाने लगे। यहां पर एक प्रकार से जो जंगल होते थे उनको आरक्षित वन घोषित कर दिया गया। वहां पर कोई भी व्यक्ति नहीं जा सकता था, कोई भी व्यक्ति वहां पर कोई भी चीज ले नहीं सकता था। और यहां पर जो एक प्रकार से ये जंगल थे, यहां पर चरवाहे जो थे वो जाते थे, इन जंगलों में अपने जानवरों को चारागाह के रूप में इस्तेमाल करते थे जानवरों के लिए, और वहां पर इनको काफी अच्छी मात्रा में और काफी अच्छी क्वालिटी का चारा मिल जाता था। लेकिन यहां पर क्या हुआ, जंगलों में चरवाहों के घुसने पर पाबंदी लगा दी गई, क्योंकि भाई जंगल आरक्षित है। आपने पिछले चैप्टर में देखा कि जो गांव वाले थे वो भी परेशान थे इस प्रकार के कानून से, और ये जो चरवाहे थे ये भी परेशान थे कि वे ये जंगल में नहीं जा सकते थे, तो अपने जानवरों को चराएंगे कैसे।
अब यहाँ पर कहता है कि जंगलों में चरवाहों को चरवाही के कुछ परंपरागत अधिकार तो दे दिए गए, लेकिन उनकी आवाजाही पर फिर भी बहुत सारी बंदिशें लगा दी गई। मतलब क्या हुआ? मतलब अंग्रेजों ने देखा कि हाँ भैया इन लोग बहुत दिनों से जाता आता है, इन लोग का वहीं पर अपना जानवरों को के लिए चारा मिलता है, तो चलो इनको जाने दो, जाने दो। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि अपनी मर्जी से जाने दो, जितना देर के लिए अंग्रेज चाहेंगे उतना देर के लिए जाने दो, जितने जानवर ले जाकर अंग्रेज चाहेंगे उतना देर के लिए उतना जानवर लेकर जा सकते हैं। मतलब अंग्रेजों के हिसाब से आप जंगल में जाएँगे, आप अपनी मर्जी से अपने हिसाब से जंगल में आप नहीं जाएँगे। अब यहां पर इसका कारण यह था, इसका कारण यह था कि जो अधिकारी लोग थे वो सोचते थे कि भाई देखो यहां पर अगर जंगल में अगर पशु चरते हैं, पशु अगर पौधों को खाते हैं, तो पौधों के बीच में कई सारे छोटे-छोटे पौधे होते हैं, पेड़ों के पौधे होते हैं। तो जंगली पौधे और पेड़ जो हैं वो कोपलें, जे कोपल, कोपल कहा जाता है, जो एक प्रकार से छोटा छोटा पौधा होता है ना बड़े पेड़ का, तो वो नष्ट हो जाएँगे। उससे क्या होगा? उससे एक प्रकार से जो आगे चलकर 10 साल बाद जो एक बड़ा बड़ा पेड़ बन सकता था, वहां पर एक प्रकार से कुछ नहीं होगा। समझ गए? तो इस प्रकार से क्या किया गया, वहाँ पर चरवाहों को जाने से रोक दिया गया और यहाँ पर जो बड़े पेड़ हैं उनको बचाने के लिए इनका कहना था कि रोका गया है। अब यहाँ पर कहता है कि वन अधिनियम से जो चरवाहे थे उनकी जिंदगी बदल गई, क्योंकि जंगलों में अब उनको जाने से रोका जा रहा था। और आप ये समझिए कि ऐसा नहीं था कि ये चरवाहे जो थे सिर्फ अपने जानवरों को खुले मैदान में चराते थे, खेतों में चराते थे, नहीं, ये जंगलों में भी बड़ी मात्रा में अपने जानवरों को चराते थे। अब यहाँ पर जो कहता है कि जो पहले मवेशियों के लिए बहुमूल्य चारे का स्रोत था वो अब खत्म हो गया। मतलब जंगल में बहुत अच्छे हरे हरे घास या फिर अच्छे हरे हरे पौधे मिलते थे चरवाहों को, वो खत्म हो गए। और यहाँ पर कई सारे इलाके थे जहाँ पर कई सारे क्षेत्रों में अंग्रेजों ने इनको छूट दी कि भाई तुम जंगल में जा सकते हो या फिर चारागाह में जाकर अपने जानवरों को चरा सकते हो, लेकिन यहाँ पर भी जाने के लिए अंग्रेज जो थे वो बहुत कड़ी शर्तें लागू करते थे। कैसे कड़ी शर्तें लागू करते थे? जैसे यहाँ पर अंग्रेजों ने तय किया कि कोई चरवाहा अगर अपने जानवरों को लेकर जा रहा है जंगल में तो उसको पास बनवाना पड़ेगा, स्पेशल पास बनेगा और उस पास पर प्रवेश और वापसी का तारीख लिखा हुआ रहेगा और साथ में पास को आप परमिट भी कह सकते हैं, तारीख भी लिखा हुआ रहेगा और कितने जानवर हैं, कितने जानवर गए आए, सभी चीजों का उस पर रिकॉर्ड रहेगा। और यहाँ पर जो चरवाहे थे पहले तो अपनी मर्जी से जितना जानवरों को चराना है चरा सकते थे, लेकिन अब उनके पास ऐसी आजादी नहीं थी। अब उनको अंग्रेजों के हिसाब से जितना परमिट है उतना ही समय तक वो जंगल में रह सकते थे, उसके बाद इनको बाहर आना पड़ता था, चाहे उनका मन हो या ना हो। समझ गए? तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर वही चीज है कि भाई जो चरवाहे थे उनका चारा के, चारा का काफी कमी होने लगा इस चीज की वजह से। यहां पर यही चीज कहा जा रहा है कि परमिट में पहले ही लिख दिया जाता था कि वह कानूनन कब तक जंगल में रहेंगे, अगर वह समय सीमा का उल्लंघन करते तो उन पर जुर्माना भी लगा दिया जाता था। ठीक है, अब इसके बाद तीसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट यह है कि यहां पर जो अंग्रेज अफसर थे या जो अंग्रेज अधिकारी थे वो चरवाहों को या फिर इस प्रकार के जो घुमंतु समुदाय थे इनको शक की नजर से देखते थे। इनको लगता था कि भाई जो घूमने वाले लोग हैं ना, इनको कंट्रोल करना, मैनेज करना मुश्किल है। अगर लोग गांव में रहेंगे, अगर लोगों के पास अपना घर होगा, अपना जमीन होगा, अपना खेती करेंगे, तो वैसे लोगों को अंग्रेज सिविलाइज्ड मानते थे। मतलब कि एक प्रकार से अच्छे, अच्छी जनता या फिर अच्छे लोग मानते थे। इस प्रकार से जो घुमंतु लोग थे, जो कि अलग-अलग जगहों पर जाकर अपने चीज बेचते थे, व्यापार का काम करते थे, रेवड़ लेकर अलग-अलग जगहों पर चलते थे, इनको एक प्रकार से जो अंग्रेज थे वो शक की नजर से देखते कह सकते हैं, या फिर क्रिमिनल, अपराधी मानते थे। समझ गए? यहां पर यही चीज है कि अंग्रेज चाहते थे कि वे ग्रामीण जनता गांव में रहे, उनकी रिहाइश और खेतों पर उनके अधिकार तय हो। इस तरह की आबादी की पहचान करना और उसको नियंत्रित करना ज्यादा आसान था जो एक जगह टिक कर रहती हो। मतलब लोग अगर एक जगह टिक कर रहेंगे तो उनको गिनती करना आसान है, उनको पहचानना आसान है, उन पर निगरानी रखना आसान है और उनको मैनेज करना आसान है। लेकिन इस प्रकार के जो घुमंतु लोग हैं जो कि एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, इनको कंट्रोल करना काफी मुश्किल है और साथ में इनको पता नहीं है कि कौन से लोग कहां थे और कहां गए, इनको मैनेज करना बहुत मुश्किल है। अंग्रेज जो थे वो गांव में रहने वाले लोगों को ज्यादा शांति प्रिय लोग मानते थे और कानून का पालन करने वाला मानते थे, लेकिन जो घुमंतु थे इनको अपराधी मानते थे कि भाई ये लोग जो है ना अपराधी किस्म के लोग हैं, इन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। इस वजह से क्या हुआ, अंग्रेजों ने एक विशेष कानून बनाया जिसको कहा अपराधी जनजाति अधिनियम। अब सोचिए कि जो कि ट्राइबल लोग हैं, एक प्रकार से घुमंतु लोग हैं, इनको क्या कर दिया गया, सीधे सरकार ने अपराधी घोषित कर दिया और इनके लिए क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट कानून पास किया, जिसका मतलब होता है अपराधी जनजाति अधिनियम। इसके तहत, इस कानून के हिसाब से जो भी दस्तकार, व्यापारी या चरवाहे थे जो कि इस प्रकार के घुमंतु जीवन जीते थे, इन चरवाहों के समुदाय को ही अपराधी घोषित कर दिया गया और इनको क्या अपराधी, अपराधी समुदाय की सूची में रख दिया गया।
ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ, इस कानून के लागू होते ही ऐसे सभी समुदायों को कुछ खास अधिसूचित गांवों बस्तियों में बस जाने का हुक्म सुना दिया गया। उनकी उनकी बिना परमिट आवाजाही पर रोक लगा दी गई। ग्राम्य पुलिस उन पर सदा नजर रखने लगी। मतलब इन सभी को सभी को अपराधी घोषित करके यह कहा गया कि आप लोग जाइए, एक गाँव में रहिए, घूमना फिरना बंद कीजिए और इसी प्रकार से रहिए। और इस प्रकार से आपको क्या करना होगा, कब जब भी बाहर जाना होगा, कहीं जाना होगा, आपको परमिट लेना होगा। और गाँव में जो पुलिस होती थी वो इन पर नजर भी रखती थी। इस प्रकार से ये लोग जीते थे। तो भाई अंग्रेजों के आने से पहले जो समय था बहुत ये अपनी मर्जी से जी सकते थे, लेकिन जैसे ही अंग्रेज आए इनके ऊपर बहुत सारी निगरानी लगा दी गई और बहुत प्रकार की रोक भी लगा दी गई। ठीक है, अब यहाँ पर आगे कहता है, आगे है चौथा पात, चौथा पॉइंट कि इनके जीवन पर क्या असर पड़ा। तो चौथा पॉइंट पर बात करें तो अंग्रेजी सरकार जो थी वो उसको बहुत ज्यादा चिंता थी या फिर बहुत ज्यादा वो फोकस करती थी कि उसकी आमदनी कैसे बढ़े। तो आमदनी बढ़ाने के लिए क्या हुआ, अंग्रेजों ने लगान वसूलने का काम शुरू किया। भाई शुरू में तो जमीन पर टैक्स लगता था और भी चीजों पर, लेकिन आगे चलते चलते जो अंग्रेज थे वो हर चीजों पर टैक्स लगाने लगे, जैसे कि जमीन पर, नहरों के पानी पर, नमक पर, या फिर चीजों की खरीद फरोख्त पर, यहां तक कि मवेशियों पर भी टैक्स लगने लगा। और साथ में जो चरवाहे थे, जब चारागाहों में अपने जानवर चराने के लिए जाते थे तो वहां पर भी टैक्स लेती थी सरकार। तो इस प्रकार से जो चरवाहे थे उनको टैक्स भी देना पड़ता था जब वो जाते थे जानवरों को चराने के लिए। अब यहाँ पर यही कहता है कि देश के ज्यादातर चरवाही इलाकों में 19वीं सदी के मध्य से ही चरवाही टैक्स लागू हो गया था। यहाँ पर टैक्स लगता था जब भी जानवर चराने कहीं भी जाते थे उन सभी इलाकों में। प्रवृत्ति मवेशी टैक्स की दर तेजी से बढ़ती चली गई और टैक्स वसूली की व्यवस्था दिनों दिनों दिन मजबूत होती गई। 1850 से 1880 के दशक के बीच टैक्स वसूली का काम बाकायदा बोली लगाकर ठेकेदारों को सौंपा गया। मतलब ठेकेदार जो होता था उसको दे दिया जाता था कि भाई देखो तुम हमको सौ रुपया दे दो और पूरे गाँव में से जितना जमीन है उस पर अगर कोई जानवर चराने आता है तो उससे तुम जितना मर्जी है उतना पैसा ले लेना और तुम अपना हिसाब करते रहना, तुम अपना देखते रहना, हमको तुमसे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, इस प्रकार से क्या हुआ, ठेकेदारी पर लगान लेने का काम दिया गया। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, जो लगान का ठेकेदारी लेते थे वो अपनी मर्जी से अपने हिसाब से टैक्स लेते थे, तो यहाँ पर चरवाहों को बहुत ज्यादा टैक्स देना पड़ता था। अब यहाँ पर आगे चलकर 1880 के बाद क्या हुआ, यहाँ पर सरकार जो थी वो खुद से टैक्स लेने लगी, ठेकेदारों से काम करना बंद करवा दिया और यहाँ पर हर एक चरवाहे को पास दे दिया गया कि भाई तुम चारागाह में जा रहे हो तो तुमको कितना दिन रहना है, कितना जानवर है, इस हिसाब से यहाँ पर पास दिया गया और पास दिखाकर उसी आधार पर टैक्स देना पड़ता था, तब उसके पास उसके बाद ही वहाँ पर वो लोग जानवर वगैरह चरा सकते थे। तो इस प्रकार से यहाँ पर चार पॉइंट हमने देखे, चार मुख्य मुद्दे जिस तरीके से चरवाहों के जीवन पर बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ा।
अब यहाँ पर हमारे सामने है टॉपिक दो नंबर एक, दो दशमलव एक। यहाँ पर कहता है कि इन बदलावों ने चरवाहों की ज़िंदगी को किस तरह प्रभावित किया। मतलब जो चरवाहे थे उनकी ज़िंदगी पर क्या प्रभाव पड़ा। हमने तो ऊपर देखा कि भाई बहुत सारी चीज़ें हुई जो कि चरवाहों के लिए बिल्कुल उल्टी थी, उनके खिलाफ थी, तो उनका असर क्या पड़ा, ये चीज हम समझते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला और सबसे बड़ा असर क्या है, चारागाहों की गंभीर समस्या पैदा हो गई। मतलब जो चारागाह थे, चारागाह मतलब जहाँ पर जानवरों को चराया जाता था, उसकी बहुत समस्या पैदा हो गई। पहले जो चरवाहे थे उनको कोई समस्या नहीं होती थी, उनको हर इलाके में चारागाह मिल जाते थे, जानवरों को चराने के लिए सुविधा मिल जाती थी। लेकिन अब उनको समस्या हो गई क्योंकि इनके पास जो चारागाह थे वह काफी कम हो चुके थे। बहुत सारी पुरानी जमीन पर अब खेती होने लगी थी और बहुत सारे जो जंगल थे जहाँ ये जाते थे वहाँ पर अब इनको आजादी नहीं थी। और जहाँ भी एक प्रकार से चारागाह थे जहाँ पर जानवर चर सकते थे वहाँ पर अब इनको जाने के लिए टैक्स देना पड़ता था, लगान देना पड़ता था अंग्रेजी सरकार को। तो क्या हो गया, यहाँ पर इनका जो एक चारागाह था, चारागाह सिकुड़ने लगा। इस तरह जंगलों के आरक्षण का नतीजा यह हुआ कि गरड़िए और पशुपालक अपने, अपने मवेशियों को जंगल में पहले जैसी आबादी आजादी से नहीं चरा सकते थे। हमने देख लिया कि जंगल में भी नहीं चरा सकते थे और साथ में जाकर के दो दूसरे आपको चारागाह थे वहाँ भी नहीं चरा सकते थे। जब बहुत सारे चारागाह तो खेत बन गए, उसलिए कमी हो गई खेतों चारागाहों की। ठीक है, अब यहाँ पर कहता है कि जब चारागाह खेतों में बदलने लगे तो बते बचे कुचे चारागाहों में चरने वाले जानवरों की तादाद बढ़ने लगी। अब यहाँ पर समझिए कि यहाँ पर अगर इतना बड़ा जमीन है जो पहले चारागाह था, अब इस जमीन में से आधा जमीन अगर हम क्या कर दें, हम इस आधे जमीन को खेत बना दें, तो अब चारागाह कितना है, इतना बचा हुआ है। तो पहले 100 अगर मेरे पास जानवर थे तो 50 यहाँ चरते थे और 50 यहाँ चरते थे, लेकिन अब ये जमीन क्योंकि खेत बन चुकी है तो ये 50 भी तो यहाँ आ जाएँगे ना। अब 100 जानवर यहाँ चरेंगे तो यहाँ पर अब क्या होगा, यहाँ पर अनाज की कमी होगी, चारे की कमी होगी, क्योंकि यहाँ पर अब जानवर की संख्या ज्यादा हो चुकी है। इसी चीज को यहाँ पर कहता है कि जो भी बचे कुछ चारागाह थे वहाँ पर जानवरों की तादाद काफी बढ़ने लगी। इसका नतीजा यह हुआ कि चारागाह सदा जानवरों से भरे रहने लगा। समझ गए, पूरे चारागाह में अलग-अलग जितने भी समुदाय थे सभी लोगों के चार जानवर आकर चरते थे। अब तक जो तो घुमंतु चरवाहा अपने मवेशियों को कुछ दिन तक ही एक इलाके में चराते थे और उसके बाद किसी और इलाके में चले जाते थे। इस अदला बदली की वजह से पिछले चारागाह भी फिर से हरे भरे हो जाते थे। मतलब कि एक, एक महीना यहाँ चराया इस खेत में, फिर चले गए दूसरे खेत में एक महीना चराया, फिर एक महीने दूसरे खेत में चराया, तो इससे क्या हुआ, इस खेत को और इस खेत में चारा उगने के लिए फिर से समय मिल गया। तो यहां पर क्या हो गया, फिर से तीसरे महीने जब यहां पहुंचे फिर से, तो यहां पर फिर से यहां पर जानवरों को चरा लिया तो घास मिल गया, कोई कमी नहीं है। लेकिन अब क्योंकि यहां पर चारा जो है बहुत कम है और साथ में जानवर ज्यादा हैं, तो यहां पर एक महीने चराने के बाद यहां पहुंचे तो दूसरे लोग जो हैं अपने जानवरों को लेकर पहुंच गए, तो चारा को उगने का समय नहीं मिला। उससे क्या हुआ, उससे एक प्रकार से जो चा, चा, चार, चारागाह थे वो चरवाहों के लिए काफी कम होने लगे। अब ये तस्वीर आप देख रहे हैं, तो ये तस्वीर में आपको भारत के नक्शे में बताया गया है कि अलग-अलग इलाके में कौन-कौन से आपके चरवाहे समुदाय पाए जाते हैं, उनके नाम यहां पर दिए गए हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि यहां पर कहता है कि चारागाहों के बेहिसाब इस्तेमाल से चारागाहों का स्तर गिरने लगा। अब क्योंकि हमने बताया कि देखो एक समय तक आप छोड़ दोगे खेत को तो उसमें चारा उग जाएगा, बड़ा बड़ा हो जाएगा, लेकिन आप अगर उस खेत को खाली नहीं छोड़ोगे तो चारा उगेगा कैसे, जो जमीन है उसमें फसल आएगी कैसे, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया, जानवरों के लिए चारा कम पड़ने लगा, फलस्वरूप जानवरों की सेहत और तादाद भी गिरने लगी, चारे की कमी और जब जब पड़, जब तक पड़ने वाले अकाल की वजह से कमजोर और भूखे जानवर बड़ी संख्या में मरने लगे और एक प्रकार से जो चरवाहे थे उनके जीवन पर क्या हुआ, बुरा प्रभाव पड़ने लगा। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है टॉपिक 2.2। ये कहता है चरवाहों ने इन बदलावों का सामना कैसे किया, यानी जो चरवाहे थे इन्होंने क्या किया इन सभी परेशानियों का सामना करने के लिए, ये अब हम यहां पर समझने वाले हैं। तो यहां पर आपने देखा अभी तक कि देखिए यहां पर जो चरवाहे हैं उनके जीवन में बहुत सारी कठिनाइयां सामने आ रही हैं। अब चरवाहों के पास बहुत सारा ऑप्शन नहीं है, तो यहां पर क्या हुआ, बहुत सारे चरवाहे थे उन्होंने क्या किया, अपने जानवरों की संख्या कम कर दी। मतलब पहले 100 जानवर रखते थे, अब 50, 20, 30 जानवर रखने लगे। बहुत सारे चरवाहों ने तो चरवाहे का काम ही छोड़ दिया और दूसरे किसी व्यवसाय में चले गए या फिर दूसरे तरीके का जीवन ही जीने लगे। अब यहां पर आगे कुछ उदाहरण दिया है कि यहां पर समस्या क्या थी। समस्या यह थी कि पहले जो बड़े-बड़े और बहुत सारे मैदान थे जहां पर जानवर चरते थे वो अब नहीं थे। चारागाहों का इस्तेमाल बहुत मुश्किल हो चुका था, बहुत कारण थे, हमने देख लिया क्या कारण थे। वहां पर जंगल में नहीं जा सकते थे, जो चारागाह थे उनको खेतों में बदल दिया गया, जो चारागाह बचे वहां पर परमिट लेना पड़ता था, परमिशन से जाना आना पड़ता था, तो एक प्रकार की दिक्कत होती थी। उदाहरण के लिए आपको दिया गया है कि जैसे ऊंट और भेड़ पालने वाले जो राइका समुदाय के लोग हैं, ये 1947 के बाद सिंध के इलाके में नहीं जा सकते थे और न ही सिंधु नदी के किनारे अपना जानवरों को चरा सकते थे। क्यों नहीं चरा सकते थे भाई?
उसका कारण यह है कि देखिए 1947 में भारत का विभाजन हो गया और भारत के विभाजन की वजह से जो सिंधु नदी है वो पाकिस्तान के इलाके में बहने लगी और यहां पर सिंधु नदी लगभग बहती है। अब यहां पर राइका समुदाय के लोग रहते हैं तो उनको यहां पर पाकिस्तान में जाना होगा, तो पाकिस्तान में ये अपनी मर्जी से जा नहीं सकते थे क्योंकि वो दूसरा देश हो जाता है। तो यहां पर इनके लिए काफी एक प्रकार की कठिनाई सामने आ गई। इसी प्रकार से क्या हुआ, और भी जो समुदाय थे उनके सामने यही समस्या आई कि उनके जो चारागाह थे उनसे छीन लिए गए या फिर उनके हाथों से चले गए। ठीक है, यही कहता है ये राइका समुदाय के बारे में कि भारत और पाकिस्तान के बीच रेखा खींच दी गई, नई खींच दी गई सीमा रेखा ने उन्हें उस तरफ जाने से रोक दिया। जाहिर है अब उन्हें जानवरों को चराने के लिए नई जगह ढूंढनी थी और फिर वो क्या करने लगे, हरियाणा के खेतों में जाने लगे और हरियाणा में अपने जानवरों को चराने लगे, जहां पर कटाई होती थी और कटाई के बाद वहां पर खेत खाली पड़ जाते थे और यहां पर ये लोग अपने मवेशियों को चरा सकते थे। इसी समय खेतों को खाद की भी जरूरत होती थी और यहां पर जानवर के मल मूत्र से ये खाद खेतों में मिल जाते थे। तो मतलब जो रायका समुदाय के लोग पहले सिंधु नदी के किनारे जाते थे, सिंध में जाते थे, वो अब कहां जाने लगे, वो अब हरियाणा में जाने लगे और यहां पर एक प्रकार से अपना जानवरों को चराने लगे। अब यहां पर कुछ जो लोग थे, कुछ जो चरवाहे थे, जो कि काफी पैसे वाले थे या फिर जिनके पास धन था, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जमीन खरीदकर एक जगह पर बस गए और वहीं पर बसकर खेती करने लगे और चरवाहों का जीवन एक प्रकार से त्याग दिया। नॉर्मल गांव में रहकर बस गए, वहीं पर गांव बनाकर वो रहने लगे और यहां पर कुछ नियमित रूप से खेती करने लगे, जबकि कुछ व्यापार भी करने लगे। बहुत सारे चरवाहों के समुदाय के लोग क्या करने लगे, व्यापार में लग गए। जिन चरवाहों के पास ज्यादा पैसा नहीं था वे सूदखोरों से ब्याज पर कर्ज लेकर दिन काटने लगे। इस चक्कर में बहुत के मवेशी भी हाथ से जाते रहे और वे मजदूर बनकर रह गए। वे खेतों या मोटे मोटे छोटे मोटे कस्बों में मजदूरी करते दिखाई देने लगे। मतलब उनका जो एक जीवन था, पारंपरिक जीवन, वो खत्म हो गया। जिनके पास पैसा था उन्होंने खेत ले लिया और खेत में गांव वाले की तरह खेती करके अपना जीवन यापन करने लगे। बहुत सारे व्यापार बन, व्यापारी बन गए, व्यापार करने लगे। बहुत सारे लोग जो थे, जो कि जिनको समझ में नहीं आया, उन्होंने कर्ज ले लिया और कर्ज लेकर अपना जीवन काटने की कोशिश की, लेकिन उनके सारे मवेशी भी उनके हाथों से चले गए और वो क्या बन गए, मजदूर के रूप में जीवन जीने लगे और बहुत बुरी स्थिति में वो जीवन जीने लगे। अब यहां पर आगे कहता है कि इसके बावजूद चरवाहे न केवल आज भी जिंदा हैं, बल्कि हाल के दशकों में कई जगहों तो उनकी संख्या में वृद्धि भी हुई है। जब भी किसी इलाके में चारागाहों में उनके दाखिल पर रोक लगा दी जाती, वे अपनी दिशा बदल लेते, रेवड़ छोटा कर लेते और नई दुनिया के मिजाज से तालमेल बिठाने के लिए दूसरे काम धंधे भी करने लगते।
मतलब यहाँ पर चारागाह की कमी, चारागाह के लिए उनकी बंदिशें होने के बावजूद भी, बहुत तरीके के दिक्कतें होने के बावजूद भी आज जो चरवाहे हैं वो आज भी मौजूद हैं और उनकी संख्या कई बार हमें बढ़ती हुई भी दिखती है। कई बार अगर उन्हें किसी इलाके में जाने से रोका जाता है तो वो दूसरे इलाके में चले जाते हैं। जैसे हमने रायका समुदाय की बात की कि उनको सिंध में जाने से रोका गया, वो हरियाणा चले गए। इसी प्रकार से वो अपना जो जीवनी है वो चलाते रहते हैं, रेवड़ छोटा करके या फिर दूसरे किसी काम करके, इन सभी चीजों के हिसाब से वो आज भी जीते रहते हैं। बहुत सारे परिस्थिति विज्ञानी मानते हैं कि सूखे इलाके और पहाड़ों में जिंदा रहने के लिए चरवाही ही सबसे व्यवहारिक रास्ता है। मतलब जो देश के सूखे इलाके हैं जहाँ पर पानी की कमी है, इस प्रकार की समस्या है, यहाँ पर अगर आपको जिंदा रहना है और एक अच्छा जीवन जीना है तो आप चरवाहा होकर ही, यानी इसी प्रकार से चरवाही करके ही आप अच्छा जीवन जी सकते हैं। या फिर जो एक होता है ना कि सेंसिबल रास्ता, व्यवहारिक रास्ता, यही है व्यवहारिक रास्ता। ठीक है, अब यहाँ पर आगे बात करें तो आगे कहता है कि चरवाहों पर इस तरह के बदलाव सिर्फ हमारे देश में ही नहीं थोपे गए, दुनिया के बहुत सारे इलाकों में नए कानूनों और बसाहट के नाम पर तौर तरीकों ने उन्हें आधुनिक दुनिया में आ रहे बदलावों के मुताबिक अपनी जिंदगी का ढर्रा बदलने पर मजबूर किया है। आधुनिक विश्व में आए इन बदलावों से निपटने के लिए बाकी देशों के चरवाहों ने क्या रास्ते अपनाए। अब ये चरवाहों का जीवन में जो तकलीफ आया, जो परेशानी आई, जो बदलाव आया, वो सिर्फ भारत में नहीं आया बल्कि भारत के दूसरे इलाकों में भी आया, सॉरी दुनिया के दूसरे इलाकों में भी आया, जैसे कि अफ्रीका में या फिर दूसरे इलाकों में भी। तो यहां पर हमें क्या करना है, इसके बाद हमें बात करनी है अफ्रीका की, कि अफ्रीका में इस प्रकार से जो चरवाहे थे उनके जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। तो टॉपिक है टॉपिक नंबर तीन, अफ्रीका में चरवाहा जीवन। तो यहाँ पर हमें देखना है अफ्रीका में चरवाहे समुदाय कौन-कौन से थे, मतलब सबकी नहीं बात करेंगे, कुछ की बात करेंगे और उनके जीवन को समझेंगे और उसके बाद उन्होंने किस प्रकार की इस प्रकार की समस्याओं से कैसे डील किया, तो ये चीजें हम यहाँ पर उनको उनके बारे में देखने वाले हैं। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अफ्रीका के बारे में। अफ्रीका के बारे में कहता है कि अफ्रीका एक ऐसा इलाका है जहाँ पर दुनिया के आधे से ज्यादा चरवाहे रहते हैं। मतलब जो जितने भी चरवाहा समुदाय में आबादी है उसमें आधे से ज्यादा लोग कहाँ रहते हैं, अफ्रीका में रहते हैं। और आज भी, आज अभी की बात करें तो आज भी अफ्रीका के करीब सवा दो करोड़ लोग ऐसे हैं जो कि चरवाहे के ऊपर, मतलब चारागाही या फिर चरवाही के काम के ऊपर निर्भर हैं अपनी रोजी रोटी के लिए। अब इसमें बहुत सारे समुदाय हैं जो कि आपको अफ्रीका में मिलते हैं, अफ्रीका में पाए जाते हैं, जैसे बेदुइन्स हैं, बर्बेट्स हैं, मासाई हैं, सोमाली हैं, बोरान है, तुर्काना है। ये सभी कुछ जाने माने समुदाय हैं जिनके बारे में दुनिया जानती है। ठीक, अब यहां पर बात करें तो इनमें से ज्यादातर समुदाय जो हैं वो अब अर्ध शुष्क घास के मैदानों या फिर सूखे रेगिस्तानों में रहते हैं। मतलब मतलब आज इनकी ऐसी परिस्थिति बन चुकी है कि ये जिस इलाके में हैं वहां पर क्या है, अर्ध शुष्क इलाका है, वहां पर बरसात वगैरह नहीं होती है, या फिर सूखे रेगिस्तान है जहां पर इनके अच्छे, इनको अच्छे मात्रा में घास वगैरह नहीं मिल पाते हैं, या फिर यहां पर खेती वगैरह नहीं होती है। और यहां पर जिन इलाकों में ये आज रहते हैं वहां पर ये इनको वर्षा आधारित खेती करना बहुत मुश्किल है। अब यहां पर ये ऐसे इलाकों में क्यों रहते हैं? क्या ये हमेशा से रहना चाहते थे? जी नहीं। इनके सामने भी वही परेशानियां आई जो कि भारत के चरवाहों के सामने आई। वो थी एक प्रकार की उपनिवेश शासन और साथ में उसके साथ आने वाला नियम कानून। ठीक है, तो वो चीजें हम आगे देखेंगे कि कैसे कैसे यहां पर लोग रहते थे, अंग्रेज या फिर यूरोपीय लोग आए तो क्या प्रभाव पड़ा और साथ में उनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। अब यहां के जो चरवाहे थे, अफ्रीका के चरवाहे, ये गाय, बैल, ऊंट, बकरी, भेड़, गधे पालने का काम करते थे और साथ में दूध, मांस, पशु की खाल वगैरह बेचने का भी काम करते थे। तो ये सारी चीजों के जरिए इनका जीवन वगैरह चलता था। कुछ चरवाहे व्यापार का भी काम करते थे और कुछ चरवाहे यातायात संबंधी काम भी करते थे, जैसे कहीं से कहीं सामान ले जाना है, भाई घोड़े हैं, गधे हैं तो उनसे सामान ढोने का काम, ये सारी चीजें भी करते थे। कुछ चरवाहे जो थे वो चरवाही के साथ साथ खेती का भी काम करते थे और कुछ लोग चरवाही से होने वाली मामूली आय से गुजर नहीं हो पाने के कारण कुछ धंधा भी कर लेते थे। तो मतलब मेन इनका धंधा क्या था, मेन इनका काम क्या था, चरवाहा। लेकिन इसके अलावा अगर जरूरत पड़ती थी तो ये खेती भी करते थे, व्यापार भी करते थे और साथ में कभी-कभी धंधा भी करते थे। अब आइए हम लोग क्या करते हैं, अफ्रीका के अलग-अलग समुदायों की बात करते हैं, उनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, इस प्रकार की चीजों पर बात करते हैं। अब यहां पर यह नक्शा दिया गया है जिसमें आपको बताया गया है कि अलग-अलग समुदाय कौन-कौन से किस इलाके में पाए जाते हैं। अब यहां पर छोटा सा ये जो नक्शा है ये आपको इस इलाके को दिखाता है। इतने इस इलाके में काफी ज्यादा मात्रा में समुदाय रहते हैं और दूसरे-दूसरे इलाके में अलग-अलग समुदाय रहते हैं। ठीक है, अब यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आगे हम लोग को कहता है, बात करता है कि इन परिवर्तनों को हम चरवाहों के एक खास समुदाय के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। मतलब एक समुदाय लेंगे, भाई बहुत सारे समुदाय हैं, बहुत सारे चरवाहे हैं, लेकिन उनमें से एक समुदाय हम लेंगे और उनकी कहानी के जरिए हम समझने की कोशिश करेंगे कि जब अफ्रीका पर अंग्रेजों का या फिर यूरोपियों का शासन हो गया। देखिए, भारत के ऊपर अंग्रेजों का शासन था, लेकिन अफ्रीका के ऊपर अलग-अलग यूरोपीय देश शासन कर रहे थे। जैसे, जैसे में जर्मनी भी शासन कर रहा था, डच लोग भी थे, फ्रेंच लोग भी थे, साथ में ब्रिटिश थे, सभी लोग अफ्रीका में बैठे हुए थे और सभी लोगों ने क्या किया था, अफ्रीका के अलग-अलग इलाकों को बंटवारा कर लिया था। ठीक है, तो यहाँ पर कहता है कि हम मासाई नाम के एक समुदाय की बात करने वाले हैं। अब ये मासाई समुदाय क्या काम करता था? पशुपालन का काम करता था, मतलब चरवाहे होने का काम करता था। और ये पूर्व अफ्रीका के निवासी हैं, मतलब पूर्व अफ्रीका में ये रहते हैं। ठीक है, अब नक्शे में समझिए कि ये मासाई समुदाय कहाँ रहते हैं। अब ये अफ्रीका का नक्शा है। अफ्रीका के नक्शे में यहाँ पर ये जो इलाका आप देख रहे हैं ना, ये इलाका, यहाँ पर मासाई समुदाय पाया जाता है। मासाई चरवाहे इसी इलाके में रहते हैं, आज भी रहते हैं, लेकिन आज उनमें से बहुत सारे लोगों ने अपना जीने का तरीका बदल दिया है। ठीक है, आज अगर हम बात करें तो आज के समय में करीब 3 लाख की संख्या में ये दक्षिणी कीनिया में रहते हैं और करीब 1.5 लाख की संख्या में तंजानिया में रहते हैं। अभी हम देखेंगे कि नए कानूनों और बंदिशों ने किस तरह उन न केवल उनकी जमीन को छीन ली, बल्कि उनकी आवाजाही पर भी बहुत सारी पाबंदियाँ थोप ली। मतलब वही चीजें समझनी है जो हमने भारत के मामले में समझी कि भाई अंग्रेज आए, नियम कानून लगे तो क्या उनका जीवन बदला, क्या उनका समाज बदला और जीने का तरीका कैसे बदला। अब यहाँ पर सबसे पहले हमारे सामने टॉपिक है, टॉपिक नंबर तीन नंबर तीन दशमलव एक, चारागाहों का क्या हुआ। अब यहाँ पर कहता है कि भाई जो मसाई समुदाय के लोग थे उनके जीवन पर, उनके चारों के ऊपर, जानवरों के चारागाहों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा जब वहाँ पर औपनिवेशिक शासन हो गया। अब यहाँ पर कहता है कि मसाइयों की सबसे बड़ी समस्या क्या है, उनकी सम-, सबसे बड़ी समस्या अब है, अब क्या मतलब पहले से ही है, जब से, अ, विदेशी आए हैं तब से, कि उनके जो चारागाह हैं वो दिन ब दिन सिमटते जा रहे हैं। उनके पास जितने चारागाह पहले होते थे उससे अब बहुत कम है। अब यहाँ पर कहता है कि औपनिवेशिक शासन से पहले मासाई लैंड का इलाका उत्तरी केनिया से लेकर तंजानिया के घास के मैदानों तक फैला हुआ था। यानी कि जब वहाँ पर उपनिवेश नहीं था, यूरोपीय लोग नहीं आए थे, तब तक उनका कहाँ से कहाँ तक था, तंजानिया और कीनिया दोनों देशों में फैला हुआ था उनका घास के मैदान, यानी कि जहाँ पर वो एक प्रकार से रहते थे। अब यहाँ पर मासाई लैंड शब्द यूज किया गया है, मासाई लैंड शब्द यूज किया गया है मतलब मासाई लोगों का इलाका, जहाँ पर मासाई रहते हैं उसके लिए यह शब्द यूज किया गया है। अब यहाँ पर कहता है कि जब 19वीं सदी के आखिर में यूरोप की साम्राज्यवादी ताकतों ने अफ्रीका को, अफ्रीका में कब्जे के लिए मारकाट शुरू कर दी और बहुत सारे इलाकों को छोटे-छोटे उपनिवेशों में तब्दील करके अपने-अपने कब्जे में ले लिया, तो 1885 में ब्रिटिश कीनिया और जर्मन तंजानिया के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा खींच दी गई। यहां पर क्या हुआ, यहां पर क्या हो रहा है मैं तुरंत समझाऊँगा, लेकिन थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। सीमा खींचकर मासाई लैंड को दो बराबर टुकड़ों में कर दिए गए। अब यहाँ पर सबसे पहले समझिए कि भाई ब्रिटिशर्स के आने से पहले या फिर यूरोपियों के पहुँचने से पहले जो अफ्रीका था, अफ्रीका में बहुत सारे ट्राइबल समुदाय रहते थे, यानी कि चरवाहों के समुदाय रहते थे। तो चरवाहों के समुदाय अपने अपने इलाके में घूमते फिरते थे, अपने इलाके में जैसे मन जहाँ मन वहाँ जाते थे, जहाँ उनको घास मिलता था वहाँ चले जाते थे। लेकिन लेकिन जब यहां पर यूरोपीय आ गए तो उनके जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ा। जैसे आप यहां पर देख सकते हैं, यह है अफ्रीका। अफ्रीका में अगर हम लोग बात करें तो ये आप इलाका देख रहे हैं यहां पर आपको, तो ये दो देश हैं। कौन-कौन से देश हैं भाई? ये देश हैं आपको कीनिया और साथ में यहां पर तंजानिया। अब ये जो देश दो अलग-अलग आप, आपको दिख रहे हैं, ये देश कब बने अलग-अलग? जब यहां पर यूरोपीय लोग पहुंचे। और यूरोपीय लोग पहुंचे तो इस इलाके पर, मतलब कीनिया वाले इलाके पर यहां पर अंग्रेजों का कब्जा था इस इलाके के ऊपर, और इस इलाके के ऊपर जर्मन लोगों का कब्जा था। तो यहां पर 1885 में क्या तय किया गया? 1885 में तय किया गया कि यहां से इस लाइन खींचो और ये जर्मन लोगों का और ये किसका? ब्रिटिश लोगों का, मतलब अंग्रेजों का। ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम किसको हुआ? प्रॉब्लम मासाई लोगों को हुआ यहां पर। क्यों मासाई लोगों को हुआ? हुआ इसलिए क्योंकि अगर आप देखें तो इस इलाके में, मतलब दोनों देशों के इलाकों को मिलाकर जो इलाका बनता है ये मासाई लैंड है। क्यों? क्योंकि इस पूरे इलाके में मासाई समाज के लोग रहते थे। अब इनके जो चारागाह थे, जहां पर ये अपने जानवरों को चराते थे, ये कीनिया के इलाके में भी आते हैं और तंजानिया के भी इलाके में भी आते हैं। समय-समय पर जरूरत के हिसाब से ये इधर-उधर जाते रहते थे। लेकिन जब ये दो देश बट गए, दो देश अलग-अलग हो गए, तो इनका जो आवाजाही था एक तरफ से दूसरी तरफ, वो बहुत तरीके से बाधित हो गया, उनको रोक दिया गया। ये पहली बात हुई, पहला मुद्दा हुआ। अब पहले मुद्दे के बाद अगर हम लोग बात करें तो यहां पर अगर आप देखें तो ये तो नक्शा मैंने आपको दिखा ही दिया, ओ सॉरी, ये नक्शा मुझे दिखाना, हाँ ये नक्शा आप देख रहे हैं, ये नक्शा वही नक्शा है, उसको थोड़ा जूम करके बताया गया है कि यहां पर किस किस इलाके में मासाई समुदाय, समाज के लोग, समुदाय के लोग रहते हैं, और उसके बीचों बीच से एक रेखा खींची गई जो कि दो अलग-अलग देश बना दिए गए। अब ये देश दो आज बने हैं, लेकिन उस समय क्या हुआ था? उस समय अंग्रेजों और जर्मनों ने अपने सीमा का विभाजन किया था, अपने इलाके का विभाजन किया था इस रेखा के जरिए। अब यहां पर आगे बढ़े तो यहां पर यही चीज कहता है कि ये तो ठीक है, ये तो ठीक कि भाई दो देश बन गए, वहां पर भी इनको बहुत तरीके से प्रताड़ित किया गया या फिर रोका गया। कैसे भाई? तो यहां पर क्या हुआ कि यहां पर बाद में जो सरकार थी, मतलब यूरोपियों की जो सरकार थी, जर्मनों की या फिर अंग्रेजों की जो सरकार थी, उन्होंने यहां पर जितने भी अच्छे चारागाह थे, जहां पर अच्छे चारे उगते थे, जहां पर खेती लायक जमीन थी, जहां पर अनाज उग सकता था, उन सभी इलाकों को सरकार ने क्या कर लिया? कब्जा कर लिया। उन इलाकों में इन मसाई समाज के लोगों को आने से रोक दिया गया, यहां पर आने से रोक दिया गया। और ऐसा किया क्यों गया? ऐसा इसलिए किया गया ताकि यहां गोरों को बसाया जा सके, मतलब जो अंग्रेज थे, जर्मन थे, उनको यहां पर बसाया जा सके।
अब यहाँ पर जो मसाई समाज के लोग थे, इनको दक्षिणी केनिया और उत्तरी तंजानिया के छोटे से इलाके में समेट दिया गया। मतलब कि जो आपको अच्छा इलाका था उसको कब्जा करके बाकी जो इलाका खराब इलाका बचा, जहाँ पर सूखा हुआ इलाका था, जहाँ पर एक प्रकार से बारिश नहीं होती थी, रेगिस्तान का इलाका था, उन इलाकों में बोल दिया गया इन समाज के लोगों को कि जाओ भाई वहाँ जानवर चराओ, वहाँ जाके रहो, हमारे इलाके में मत आओ। मतलब जिन इलाकों को अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया, अच्छे इलाकों को, अच्छे घास के मैदानों को, वहाँ पर इन समाज के लोगों को आने से मना कर दिया गया, रोक दिया गया। अब यहाँ पर इसी चीज से आप समझिए कि शुरुआत में हमने क्यों बात किया कि भाई जो मासाई समाज के लोग हैं वो आज कहाँ रहते हैं, शुष्क इलाके में रहते हैं, अर्ध शुष्क इलाके में या फिर रेगिस्तानी इलाके में रहते हैं। क्यों रहते हैं आपको समझ में आ गया यहाँ पर कि जो अच्छी जमीन थी, अच्छा घास का मैदान था, उसको अंग्रेजों ने और जर्मनों ने कब्जा कर लिया था अंग्रेजों को देने के लिए, मतलब जो वहाँ पर व्हाइट लोग थे उनको देने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर कहता है कि औपनिवेशिक शासन से पहले मसाइयों के पास जितनी जमीन थी उसका लगभग 60% हिस्सा उनसे छीन लिया गया। मतलब जितना जमीन था, जितने जमीन पर वो चारा चारागाह था उनका, जहाँ जानवर चराते थे, उसका 60% हिस्सा कब्जा कर लिया गया और उनको सूखे इलाके में कैद कर दिया गया। कैद कर दिया कहने का मतलब है कि भाई उससे बाहर के दूसरे इलाकों में आप जाकर जानवर नहीं चरा सकते हैं। और यहाँ पर यह कहता है कि ये इलाके ऐसे थे जहाँ पर ना तो बारिश होती थी, ना ही यहाँ पर हरे भरे चारा, चारागाह थे और ना ही ये मसाई समाज के लोग अपने जानवरों को ये चीजें खिला सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पर आगे कहता है कि 19वीं सदी के अंतिम सालों में ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार पूर्वी अफ्रीका में भी स्थानीय किसानों को अपनी खेती के लिए क्षेत्रफल, क्षेत्रफल को ज्यादा से ज्यादा फैलाने के लिए प्रोत्साहित करने लगी। अब यहाँ पर जैसे अंग्रेज भारत में क्या कर रहे थे, खेती को बढ़ावा दे रहे थे, उसी प्रकार से अफ्रीका में भी कुछ समाज ऐसे थे जो कि खेती करते थे, एक जगह घर बनाकर रहते थे और खेती करते थे। तो वहाँ पर भी ऐसे लोगों को क्या किया गया, प्रोत्साहित किया गया कि तुम लोग क्या करो, खेती करो और ज्यादा इलाके में खेती करो, जितना जमीन मिलता है उस सब पर खेती करो। तो ये चीजें करने लगे। जैसे जैसे खेती का प्रसार हुआ वैसे वैसे चारागाह खेतों में तब्दील होने लगे, खेती फैलती गई, लोग ज्यादा इलाके में खेती करने लगे और साथ में जो चारागाह के लिए जमीन थी वो अब क्या बन गई, खेत बन गई, ठीक है। तो यहाँ पर कहता है कि अंग्रेजों के आने से पहले जो मासाई समाज था वो आर्थिक और राजनीतिक रूप से अपने किसानों पर भारी पड़ता था। मतलब इन इलाकों में जो किसान थे, जो एक जगह रहकर खेती करते थे, उनके ऊपर काफी ताकत थी मसाई समाज के लोगों की, वो काफी ताकतवर थे। लेकिन जब औपनिवेशिक शासन का अंत हुआ, जब अंग्रेज यहाँ से गए, तब स्थिति बिल्कुल उल्टी हो गई और यहाँ पर क्या हो गया, जो मासाई समाज था वो काफी कमजोर हो गया।
अब यहाँ पर कहता है कि बहुत सारे चारागाहों को शिकारगाह बना दिया गया, मतलब कि जो एक प्रकार से चारागाह थे अफ्रीका में, उनमें से बहुत सारे चारागाहों को क्या बना दिया गया, शिकार घर बना दिया गया। समझ गए, शिकारगाह। यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जैसे कि आपको मासाई मारा नाम का एक प्रकार का क्या है, नेशनल पार्क, या फिर सांबरू नेशनल पार्क है, तंजानिया में सेरेंगेटी पार्क है, ये सारे शिकारगाह या फिर पार्क जो हैं ये इसी तरीके से बनाए गए थे। ये सारे पार्क क्या थे, पहले एक प्रकार से होते थे आपके चारागाह, जहाँ पर जानवर चरते थे, लेकिन ये सारे अब क्या बन गए, पार्क बन गए, जहाँ पर कि मासाई समाज के लोगों को या फिर दूसरे कोई भी हैं उनको भी आने की परमिशन नहीं थी, छूट नहीं थी। यहां पर इन इलाकों को आरक्षित जंगल के रूप में घोषित कर दिया गया। यहां चरवाहे नहीं आ सकते थे, ना ही यहां किसी प्रकार का ये लोग शिकार कर सकते थे और नहीं अपने जानवरों को चरा सकते थे। मतलब किसी प्रकार से आपको एंट्री नहीं है। कौन जाएगा, सिर्फ अंग्रेज जाएँगे या फिर आप परमिशन लेकर जाएँगे, ठीक है। अब यहां पर देखिए, ये सारे जो आपको आरक्षित वन है, इन वनों में पहले तक, आज तक, मतलब अंग्रेजों के आने से पहले तक यहां पर क्या होता था, मसाई समाज के लोग अपने जानवरों को चराते थे, ठीक है। अब यहां पर यही चीज कहता है कि जो सेरेंगेटी नेशनल पार्क का 14,760 वर्ग किलोमीटर का इलाका है, यह मसाइयों के चारागाह पर कब्जा करके बनाया गया है। मतलब इस इलाके में क्या होता था, मासाई समाज के लोग अपने जानवरों को चराते थे और उस प्रकार से यहां पर क्या होता था, मासाई समाज के लोग जो हैं अपना जीवन यापन करते थे। लेकिन जब अंग्रेज आए तो उन्होंने क्या किया, एक प्रकार से उस इलाके को घेरा लगा दिया और बोला कि इसमें तुमको आज से नहीं जाना है, यहां पर क्या होगा, पार्क बनेगा, यहां पर तुमको एंट्री नहीं मिलेगा। अब यहां पर देख सकते हैं कि दो लोग हैं, मसाई समाज के लोग हैं, क्या कर रहे हैं, जानवरों को चरा रहे हैं। और यहां पर इनके बारे में बताया गया है कि अगर भाई देखो जानवरों को घास नहीं मिलेगा, उनको अन्न नहीं मिलेगा तो क्या हो जाएँगे, वो कमजोर हो जाएँगे और एक प्रकार से मर जाएँगे। और अगर वो मर हो जा मर जाते हैं या कमजोर हो जाते हैं तो चरवाहों के परिवार को, बच्चों को भोजन नहीं मिलेगा और एक प्रकार से उनका पूरा जीवन क्या होगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्यों खत्म हो जाएगा? क्योंकि वही जानवर हैं जो कि दूध देते हैं, जिनसे मांस मिलता है, जिससे कि ये लोग चलते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, स्रोत है च, स्रोत वगैरह भी आप इस अध्याय के पढ़ें तो आपको काफी चीजें जानने को मिलेगी। स्रोत छह भी है, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि अच्छे चारागाहों और जल संसाधनों के हाथ से निकल जाने की वजह से हाँ उस छोटे से इलाके पर दबाव बहुत ज्यादा बढ़ गया। वही बात है कि भाई देखो क्या हुआ, यहां पर यह हुआ कि जो आपका ये चारागाह था, मतलब कि पहले जो मसाई समाज के लोग थे वो पूरे इलाके में जानवर चराते थे, लेकिन पूरे इलाके में से बीच में एक तो बाउंड्री, ऊपर से अच्छा वाला इलाका रोक दिया गया, एंट्री करने से इनको रोक दिया गया। तो अब एक प्रकार से जो इलाका है जो कि अब उतना यूजफुल नहीं है, जहाँ पर अच्छी फसल नहीं होती है, घास अच्छा नहीं उगता है, उसमें से बहुत सारे इलाकों में जो क्या था, जो संख्या थी जानवर की वो बहुत ज्यादा थी। क्यों थी भाई? देखो पहले मान लो कि इस इलाके में क्या होता है, अनाज मतलब चरवाहे अपना जानवर चरा सकते हैं। लेकिन पहले तो बीच में देश बटा, फिर इसमें से बहुत सारे जो हरे वाले इलाके देख रहे हैं उनको कब्जा कर लिया गया कि यहां पर चरवाहे नहीं आएंगे, तो आएंगे कहां? ये आएंगे फिर दूसरे इलाके में, मतलब ये इलाका, ये इलाका, ये इलाका, तो जितने जानवर हैं वही इला, यही इलाके में रहेंगे जहां पर कि घास कम है, जहां पर चरवाहों के लिए दिक्कत है, और वहां पर एक तो ज्यादा संख्या में जानवर आएंगे। क्यों? क्योंकि दूसरे इलाके में जानवर जा नहीं सकते हैं। समझ गए? तो यहां पर यही चीज कहता है कि छोटे से इलाके में लगातार चराई का नतीजा यह हुआ कि चारागाहों का स्तर गिरने लगा, चारे की हमेशा कमी रहने लगी, मवेशियों को भेंट बढ़ना एक अस्थायी समस्या बन गई कि भाई हमारे पास जो जानवर है उनको खाना कहां से खिलाएंगे, यह बहुत बड़ी समस्या बन गई। अब इसके बाद हमारे सामने क्या आता है, इसके बाद है टॉपिक नंबर दो। टॉपिक नंबर दो क्या है? सरहदें बंद हो गई। अब यहां पर कहता है कि सरहदें बंद हो गई मतलब कि देश की सीमा तय कर दी गई। पहले क्या था, अंग्रेजों के आने से पहले कोई सीमा नहीं था। अफ्रीका में कोई भी व्यक्ति एक इलाके से दूसरे इलाके जा सकता था, कोई रोक टोक नहीं था। लेकिन क्या हुआ, यहां पर यही चीज कहता है शुरुआत में कि भाई 19वीं सदी में जो चरवाहे थे वो चारागाहों की खोज में बहुत दूर दूर तक चले जाते थे, दूसरे देश, तीसरे देश, आज का जो दूसरा तीसरा देश है वो कहीं भी चले जाते थे जहां उनको चारा मिलता था, ठीक है। लेकिन जब यहां पर औपनिवेशिक सरकार आ गई, ब्रिटिश आ गए, अंग्रेज आ गए, फ्रेंच आ गए, डच आ गए, तो उन्होंने इस आवाजाही पर रोक लगा दिया, एक देश से दूसरे देश में एंट्री पर रोक लगा दिया गया। अब यहां पर कहता है कि मसाइयों की तरह अन्य चरवाहों को भी विशेष आरक्षित इलाकों की सीमाओं में कैद कर दिया गया। मतलब कि तुम यहां नहीं जा सकते हो, वहां नहीं जा सकते हो, जहां हो वहीं अपने जानवर चराओ, इस प्रकार की चीजें तय कर दी गई। अब ये समुदाय इन आरक्षित इलाकों के सीमाओं के आर पार नहीं जा सकते थे, मतलब यहां पर हैं, बीच में आरक्षित इलाका है, उसके बाद अगर कोई घास का मैदान है तो आप नहीं जा सकते हैं, पार नहीं कर सकते। इस प्रकार की चीजें होने लगी। और यहां पर परमिट लेकर जाने का आजादी था, जैसा कि भारत में था, परमिट मिलता था, लेकिन यहां पर परमिट लेना आसान नहीं था, बहुत मुश्किल था परमिट लेना। परमिट लेने के लिए इनको बहुत तरीके की परेशानियों को सामना करना पड़ता था, इनको तंग किया जाता था, अगर नियम पालन नहीं करे तो सजा भी होता था, बहुत तरीके की परेशानियां होती थी। अब यहां पर इसके अलावा और भी तरीके की परेशानी यह थी कि जो चरवाहे थे उनको गोरों के इलाके में जाने के पड़ने वाले जो बाजार थे वहां भी जाने की इजाजत नहीं थी। मतलब जहां गोरे रहते थे वहां ये नहीं जा सकते थे, वहां जाकर ये सामान नहीं बेच सकते थे, कुछ भी नहीं कर सकते थे, ठीक है। बहुत सारे इलाकों में ये कई तरह के व्यापार भी नहीं कर सकते थे। और बाहर से जो ये गोरे और यूरोपीय लोग आए थे, इन्होंने इन सभी को, मतलब जो चरवाहे थे, जो अफ्रीकी थे, इनको एक प्रकार का बर्बर जाति घोषित कर दिया था। जैसे हमारे देश में अपराधी घोषित किया था, उसी प्रकार से इनका मानना था कि ये सारे समुदाय खतरनाक हैं और बर्बर बर्बर स्वभाव रखते हैं और इनकी नजर में जो अफ्रीकी लोग हैं, जो ये चरवाहे हैं, इनके साथ किसी भी तरीके का संबंध नहीं रखना चाहिए और मजबूरी पड़े तो कम से कम संबंध रखना चाहिए। और इसी वजह से जो स्थानीय लोग थे वो इन अंग्रेजों के साथ किसी भी तरीके का संबंध नहीं बना पाते थे। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि इसके बावजूद जो अंग्रेज थे वो इन अफ्रीकियों को एक प्रकार से इस्तेमाल करते थे किन कामों के लिए, जैसे खान में से को, कोयला निकालना है और मजदूरी करना है, सभी चीजों के लिए उनकी जरूरत पड़ती थी। अब आगे कहता है कि जो नई सरहदें बनी, मतलब जो नई देशों की सीमाएं बना दी गई, तय कर दी गई, इसकी वजह से जो चरवाहे थे उनकी जिंदगी रातों रात बदल गई। अब यहां पर नई पाबंदियों के तहत उनको बहुत प्रताड़ित किया जाने लगा, दूसरे इलाके में जाने से रोका जाने लगा, एक जगह एक देश के इलाके में है तो दूसरे देश के इलाके में जाने से रोक दिया जाने लगा, बहुत तरीके की उनको परेशानी होने लगी और ये सभी खुद को कैद सा महसूस करने लगे कि भाई हमको तो जेल में डाल दिया है। और साथ में ये तो ठीक है कि भाई कैद सा महसूस होने लगा, परेशानी ये थी कि इनकी चरवाहे की जो जिंदगी थी और जो व्यापारिक जिंदगी थी और जो दोनों प्रकार की गतिविधियां थी, काम थे, सभी प्रभावित हो गए। क्योंकि चरवाही का मूल मकसद क्या है? चरवाहा होने का मूल मकसद यह है कि आपके पास जो जानवर हैं वो जीवित रहे। कैसे जीवित रहेगा भाई चरवाहा होने से? कि भाई देखिए, अगर आप घर बनाकर रहते हैं, एक जगह पर जानवर रखते हैं, तो अगर उस इलाके में अगर अनाज खत्म हो गया तो आपका जानवर मर जाएगा। लेकिन अगर आप चरवाहे हैं, एक जगह पर निश्चित घर बनाकर नहीं रहते हैं, आप कहीं भी आते जाते हो सकते हैं, तो आपके इलाके में क्या हुआ, अनाज खत्म, चारा खत्म, आप दूसरे इलाके में चल गए, वहां चल गए और वहां अपने जानवरों को चरा लिया और खुद को भी भोजन दे दिया, आपका जीवन चल रहा है। इस प्रकार से लोग जीते थे चरवाहे। इस बात को ध्यान में रखें कि किसी इलाके में कोई तकलीफ हो, सूखा आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहां पर जब इस प्रकार की सीमाएं तय कर दी गई, जहां पर चरवाहों को एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने से रोक दिया गया, तब इनको एक प्रकार से बहुत तकलीफ का सामना करना पड़ गया। ठीक है, तो यहां पर यही चीज है कि उनको बंदिश हो गया और बहुत अंकुश लगा दिए गए। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक आता है, टॉपिक नंबर 3.3, जब चारागाह सूख जाते हैं। मतलब हमने तो यह समझ लिया कि जो चरवाहे हैं उनको कैद कर दिया गया है कि भाई तुम अपने इलाके में रहो, हमारे इलाके में मत आओ, दूसरे देश में मत जाओ, यहां मत जाओ, वहां मत जाओ, बहुत तरीके से उनको रोक दिया गया है। तो उसका प्रभाव क्या पड़ा और कब पड़ा? जब सूखा पड़ जाता है तब इसका बहुत प्रभाव पड़ता है। कैसे, क्या प्रभाव पड़ा, यहां पर अब हम जरा सा देखने वाले हैं। यहां पर कहता है कि सूखा दुनिया भर के चरवाहों की जिंदगी पर असर डालता है। मतलब सूखा अगर हो तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ चरवाहों की जिंदगी पर असर डालता है, आपके जिंदगी पर भी असर डालेगा, मेरे जिंदगी पर भी असर डालेगा, सब किसी व्यक्ति के जिंदगी पर असर डालता है सूखा। सूखा मतलब क्या? आपके इलाके में फसल नहीं होगी, आपके इलाके में जो अनाज है उसकी कमी हो जाएगी, पानी की कमी हो जाएगी, इस प्रकार की चीजें। यहां पर कहता है कि जिस साल बारिश नहीं होती और चारागाह सूख जाते हैं, अगर उस साल मवेशियों को किसी हरे भरे इलाके में न ले जाया जाए तो उनके सामने भुखमरी का संकट पैदा हो जाता है। इसीलिए परंपरागत तौर पर चरवाहे घुमंतु स्वभाव के लोग होते हैं, ये यहां से वहां जाते रहते हैं। इसी घुमंतुपन की वजह से वे बुरे वक्त का सामना कर पाते हैं और संकट से बच पाते हैं। ये चीज अभी तुरंत मैंने आपको समझाई कि भाई देखो, अगर सूखा हो जाए आपके इलाके में तो आपके इलाके में अनाज नहीं होगा, घास नहीं होगा, चारा नहीं होगा, तो जानवर क्या खाएगा? तो यहां पर जो चरवाहे होते हैं वो क्या होते हैं, घुमंतु स्वभाव के इसी वजह से होते हैं कि एक इलाके में अगर चारा खत्म हो जाए या फिर सूखा आ जाए तो वो अपने जानवरों को लेकर किसी दूसरे हरे भरे इलाके में चले जाएं जहां पर कि चारा उपलब्ध है और उनके जानवरों को चारा मिल जाए। तो उससे क्या होगा, चारा भी मिल जाएगा, जानवर भी जिंदा रहेगा, आदमी भी जिंदा रहेगा। तो यहां पर इस वजह से घुमंतु स्वभाव के चरवाहे होते थे, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि जब यहां पर औपनिवेशिक शासन स्थापित हो गया तो मसाइयों को एक प्रकार से कैद कर दिया गया निश्चित इलाके में। उनके लिए इलाका आरक्षित कर दिया गया कि कहां पर वो रह सकते हैं, कहां पर जा सकते हैं, कहां पर जानवर वो चरा सकते हैं। और इस वजह से जो चारागाह थे उनकी खोज में यहां वहां वो अब नहीं भटक सकते थे। अब वो पहले जैसा कहीं भी नहीं जा सकते थे। उनके लिए इलाका तय कर दिया गया था उपनिवेश औपनिवेशिक लोगों के द्वारा, ठीक है। अब इससे क्या हुआ, इससे यह हुआ कि जितने भी अच्छे अच्छे चारागाह थे, जहां पर सबसे अच्छी क्वालिटी का चारा मिलता था, वहां पर इन लोगों को जाने से अब रोक दिया गया। वहां पर अब ये नहीं जा सकते थे, वहां पर अपने जानवरों को चारा नहीं दे सकते थे और इनको एक ऐसी अर्धशुष्क पट्टी पर रहने को मजबूर कर दिया गया जहां सूखे की आशंका हमेशा बनी रहती थी। मतलब कि जितने भी खराब इलाके थे, जहां पर खेती नहीं हो सकती थी, जहां पर कि जमीन अच्छी नहीं थी, उन पर अंग्रेजों ने क्या किया, कब्जा नहीं किया, उनको फ्री छोड़ दिया। जो अच्छी जमीन थी उस पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया और बाकी इलाकों में बोला कि जाओ सूखे वाले इलाके में तुम जाकर अपने जानवरों को चराओ, समझ गए। और ये वो इलाका था जहां पर हमेशा क्या हो सकता था, सूखा आ सकता था, अनाज की कमी हो सकती थी, चारे की कमी हो सकती थी, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि क्योंकि ये लोग संकट के समय भी अपने जानवरों को लेकर ऐसी जगह नहीं जा सकते थे जहां उन्हें अच्छा चारागाह मिल सके, इसलिए सूखे के सालों में मसाइयों के बहुत सारे मवेशी और भूख की बीमारियों की वजह से मारे जाते थे। मतलब क्या हुआ, क्योंकि अब वो इधर उधर नहीं जा सकते हैं, एक इलाके में कैद हैं, तो उस इलाके में अगर सूखा आ गया तो इनके जो मवेशी हैं वो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। क्यों मर जाएंगे? क्योंकि उनको चारा नहीं मिलेगा, उनको अनाज नहीं मिलेगा।
आगे कहता है कि 1930 की एक जांच से पता चलता है कि कीनिया में मसाइयों के पास सात लाख बीस हजार मवेशी, आठ लाख बीस हजार भेड़ और एक लाख इकहत्तर हजार गधे थे। मात्र दो साल का सूखा पड़ा 1933 और 34 का, और इसमें से आधे से ज्यादा जानवर क्या हो गए, मर गए, खत्म हो गए। समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि जैसे जैसे चरने की जगह सिकुड़ती गई, सूखे के दुष्परिणाम भयानक रूप लेते चले गए। बार बार आने वाले बुरे सालों की वजह से चरवाहों के जानवरों की संख्या में लगातार गिरावट आती गई। जो चरवाहे थे उनका जीवन पूरी तरीके से बदल गया। एक समय में पूरे इलाके पर राज करने वाले चरवाहे अब क्या बन गए, बिल्कुल एक प्रकार से विलुप्त, गायब होने की स्थिति में आ गए। इनके पास जानवरों की जो संख्या थी वो भी धीरे धीरे क्या हो रही थी, नाश हो रही थी, खत्म हो रही थी। ठीक है, तो ये एक प्रकार से हमने समझ लिया कि उपनिवेश का क्या असर पड़ा अंग्रेजों का, मतलब अंग्रेज कहने का मतलब है कि यूरोपीय लोगों का क्या असर पड़ा यहां के चरवाहों के ऊपर। अब यहां पर टॉपिक है हमारे सामने 3.4, यहां पर कहता है कि सब पर एक जैसा असर नहीं पड़ा, मतलब कि समाज के सभी लोगों पर एक जैसा असर नहीं पड़ा। क्यों नहीं पड़ा, कैसे नहीं पड़ा, समझते हैं। तो यहां पर सबसे पहले आपको समझाया गया है कि भाई देखिए जो मसाई लोग थे उनका समाज कैसे चलता था। ठीक है, तो यहां पर कहता है कि जो मसाई समाज था वो दो सामाजिक श्रेणियों में बटा हुआ था। पहला समाज था वरिष्ठ जन और दूसरे होते थे योद्धा। मतलब कि उम्र के आधार पर जो मसाई समाज था वो दो हिस्सों में बटा हुआ था। पहले थे वरिष्ठ जन, मतलब जो एल्डर्स होते थे, उम्र दराज लोग होते थे, और दूसरे होते थे योद्धा, जो कि एक प्रकार से जवान लोग होते थे, जो कि लड़ाई वगैरह करने का काम करते थे। अब जो वरिष्ठ जन होते थे वो शासन चलाते थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा कैसे होगा, ये काम कौन देखता था, बूढ़े लोग देखते थे, समाज के बूढ़े लोग। और वहीं जो एक प्रकार से योद्धा होते थे वो नौजवान होते थे और इनका काम क्या होता था, लड़ाई लड़ने का काम होता था और कबीले की हिफाजत करने का काम होता था और ये समुदाय की रक्षा करने का काम करते थे और दूसरे कबीले के मवेशी को छीन कर लाते थे, उनसे युद्ध करते थे, लड़ाई करते थे। ये जवान लोगों का, योद्धाओं का काम होता था। ठीक है, अब यहां पर देखिए ये जो समाज था चरवाही, चरवाहों का समाज, यहां पर संपत्ति का मतलब जानवर होता था। जैसे हमारे समय में आज संपत्ति का मतलब क्या है, हम लोग मोबाइल फोन खरीदते हैं या फिर घर बना लेते हैं, जमीन खरीद लेते हैं, सोना रखते हैं, ये सारे संपत्ति हैं। उस समय में लोगों के पास क्या संपत्ति थी, इन लोगों के पास संपत्ति सिर्फ और सिर्फ जानवर होती थी। जिसके पास जितना ज्यादा जानवर वो उतना अमीर होता था। इस प्रकार की वहां पर प्रथा चलती थी। तो इसी वजह से ये जब दूसरे कबीले पर हमला करते थे तो उससे क्या छीनते थे, जानवर छीनते थे। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि यहां पर जानवर की संपत्ति हो वहां हमला करके दूसरे के जानवर छीन लेना एक महत्वपूर्ण काम होता था। अलग-अलग चरवाहा समुदायों की ताकत इन्हीं हमलों से तय होती थी। मतलब जो समुदाय सबसे ताकतवर है, यह कैसे पता चलेगा कौन सा समुदाय सबसे ताकतवर है? तो जो समुदाय दूसरे समुदाय के जानवर को छीन ले, ज्यादा संख्या में छीन ले और सबसे छीन ले, वो क्या है? वो एक प्रकार से ताकतवर समुदाय है। ये ऐसी प्रथा यहां पर चलती थी। युवाओं को योद्धा वर्ग का हिस्सा तभी माना जाता था जब वे दूसरे समूह के मवेशियों को छीनकर और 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 युद्ध में बहादुरी का प्रदर्शन करके अपनी मर्दानगी साबित कर देते थे। कोई भी व्यक्ति को अगर योद्धा बनना है, योद्धा की श्रेणी में आना है, तो उसको क्या करना होगा? युद्ध में जाना होगा, युद्ध में अपनी महानता साबित करनी होगी, साथ में दूसरे कबीले से मवेशी भी छीन कर लाने होंगे, तब उसको योद्धा माना जाएगा। और लेकिन लेकिन जो योद्धा होंगे वो अपनी मर्जी से काम नहीं करेंगे, बल्कि उनको ऑर्डर देने का काम कौन करेंगे? वरिष्ठ जन करेंगे, यानी जो समाज में बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं वो करेंगे। ठीक, अब यहां पर देखिए जो मसाई थे इनके इस समाज को तो हमने समझ लिया कि कैसे उनका समाज चलता था, लेकिन जो अंग्रेज थे उन्होंने मसाइयों के समाज में भी एक प्रकार से दखल दे दिया। कैसे दखल दे दिया भाई? तो यहां पर जो मसाई समाज थे इनके लिए अंग्रेजी सरकार ने कई सारे फैसले किए। क्या फैसले किए भाई? सबसे पहले फैसला किया कि हर समाज के लिए क्या किया, मुखिया तय कर दिया। आप अपने हिसाब से नहीं चलेंगे, आपके लिए मुखिया हम बैठाएंगे। ये मुखिया जो होगा हर मसाई कबीले का, समाज का क्या करेगा, लीडर होगा, उनके पूरे मामले को संभालेगा, उसका पूरा जिम्मेदारी इनको दे दिया गया। और इनके, इनको हमलों और लड़ाइयों पर पाबंदी लगा दी गई कि आप किसी पर हमला नहीं करेंगे, किसी से लड़ाई नहीं करेंगे, आप सभ्य बनकर चलेंगे, अच्छे इंसान बनकर चलेंगे, ऐसी बात यहां पर जोर दे दी गई। अब यहां पर इस प्रकार से समाज जो था वो काफी कमजोर हो गया। कैसे कमजोर हो गया भाई? क्योंकि सत्ता जो पहले थी बुजुर्ग लोगों के पास, वो एक मुखिया के पास आ गई, एक लीडर के पास आ गई जिसको कि सरकार ने बैठाया था। ठीक है, अब यहां पर क्या हुआ कि इसी वजह से अमीर और गरीब का फर्क यहां पे काफी बढ़ गया। कैसे बढ़ गया? तो बढ़ा इसलिए कि जैसे जैसे समय बीता तो यहां पर जो मुखिया था वो एक प्रकार से काफी पैसा वो इकट्ठा करने लगा, वो काफी एक प्रकार से अमीर होने लगा, काफी उसको पैसा आने लगा, वो टैक्स वगैरह भी लेता था, बहुत सारी चीजें करता था, वो काफी अमीर होने लगा। और ये एक प्रकार से क्या करता था, एक प्रकार से जमीन लेता था, जमीन कब्जा करता था और जानवर खरीदता था और भी चीजें करता था। मतलब इसके पास पैसे थे तो पैसे से ये कुछ भी ले सकता था। पैसे कहां से आ रहे हैं? टैक्स वगैरह ले रहा है और भी चीजें कर रहा है। ठीक है, अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर जब इस मुखिया के पास बहुत ज्यादा पैसे आने लगे तो ये अपने पड़ोसियों को कर्ज पर पैसा देने लगा। उसके बाद यहां पर ये जो मुखिया लोग थे जिनके पास पैसा बहुत आया, ये लोग शहरों में जाकर बस गए, वहां पर व्यापार करने लगे। इनके बीवी बच्चे गांव में ही रहकर जानवरों की देखभाल करने लगे और इन्हें चरवाही और गैर चरवाही दोनों तरह की आमदनी होती थी, बहुत पैसा था इनके पास, मतलब ये बहुत अमीर हो गए। ठीक है, अगर उनके जानवर किसी वजह से घट जाते तो वो जानवर खरीद सकते थे, क्योंकि इनके पास पैसा था, पैसा का कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन इसके बाद कुछ चरवाहे थे, कुछ क्या ज्यादा, ज्यादातर जो चरवाहे थे वो सिर्फ और सिर्फ जानवरों के जरिए अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। तो उनकी हालत धीरे-धीरे खराब होने लगी, उनकी पूरी जिंदगी एक प्रकार से खराब होने लगी। इनके पास बुरे वक्त का सामना करने का कोई साधन नहीं था। मान लीजिए किसी साल सूखा आ गया और आपके जा, आधे जानवर मर गए, तो आप क्या कीजिएगा? कुछ नहीं कीजिएगा। ये लोग की वही स्थिति थी, आधे जानवर मर गए, क्या करेंगे, कोई और आमदनी है नहीं, तो ये लोग वैसे ही रहेंगे। तो यहां पर क्या हुआ, जब भी युद्ध होता, मतलब कि एक प्रकार से कबीलों का लड़ाई होता, अकाल पड़ जाता, तो इन सब लोगों का जो कि नॉर्मल एक चरवाहे का जिंदगी जी रहे थे, उन पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता। ये लोग आपस में फिर उस समय की मजबूरी को देखते हुए काम की तलाश में शहरों में जाते, कहीं पर कोयला जलाने का काम करते या कोई और मजदूरी करने का काम करते, और ये एक प्रकार से जीवन यापन करने की कोशिश करते। तो यहां पर कहता है कि इस प्रकार से जो मासाई समाज था वहां पर दो प्रकार के बदलाव आए औपनिवेशिक शासन की वजह से। पहला तो यहां पर एक प्रकार का जो परंपरागत फर्क था वरिष्ठ जन और योद्धाओं के बीच में, जो समाज का तरीका था, समाज का स्तर था, समाज का पूरा व्यवस्था था, उसको अंग्रेजों ने प्रभावित किया, यूरोपियों ने प्रभावित किया। और साथ में अमीर और गरीब का जो फर्क था, अमीर और गरीब चरवाहों का जो फर्क था, वो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया, उसमें बहुत ज्यादा भेदभाव का रूप हो गया, ये सारी तरीके की परेशानी हो गई। तो अब तक ले हमने समझ लिया कि भाई यहां पर अफ्रीका में क्या असर पड़ा था चरवाहों के ऊपर। उसके पहले हमने समझा कि भारत में औपनिवेशिक शासन का क्या प्रभाव पड़ा चरवाहों के ऊपर। उसके पहले हमने समझा कि जो भारत में अलग-अलग इलाके हैं वहां पर कौन-कौन से चरवाहे समुदाय होते हैं। अब यहां पर निष्कर्ष है, तो निष्कर्ष ये जो है ये आपको अध्याय 4 और 5 मिलाकर है, आप एक प्रकार से इसको पढ़कर खुद से समझ सकते हैं। तो यहां पर आगे बढ़ते हैं, तो आगे हमारे सामने क्या है, कुछ नहीं है, अध्याय हमारा खत्म हो गया। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगले किसी टॉपिक या चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।